Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से सेशन में, बहुत ही प्यारे से लेक्चर में, क्योंकि आज BOARD paper जुलाई 2023 का BOARD paper पूरा खत्म कर कर ही मानेंगे भाई। लास्ट लेक्चर में, मतलब जो पिछला लेक्चर था, सेक्शन ए सेक्शन बी मैंने खत्म किया था, पूरे 14 क्वेश्चन हमने खत्म कर लिए थे। आज कितना क्वेश्चन है सर? आज है 15 से लेके 31 तक, जिसके अंदर सेक्शन नंबर सी और सेक्शन नंबर डी आने वाला है। बहुत धमाल होने वाला है, बहुत ज्यादा धमाल होने वाला है। तो सीट बेल्ट को बांध लो, क्योंकि अब फ्लाइट उड़ने वाली है। बहुत जबरदस्त तरीके से एक एक क्वेश्चन को हम समझते हुए जाएंगे। सिर्फ आंसर देना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको समझा के देना है कि देखो ये किस चैप्टर का है, क्या एक्सपेक्टेड आंसर होने वाला है, वो सारी चीजें यहां पर आने वाली हैं, जिसके अंदर न्यूमेरिकल्स होंगे, रिएक्शंस होंगे, थ्योरेटिकल इंफॉर्मेशन होंगे, ऐसे बहुत सारी चीजें आपका इंतजार कर रही हैं। तो मैं सारे बच्चों से कहूंगा कि फटाफट पहले जुड़ जाओ और अपने दोस्तों मित्रों यारों में पहले लिंक को शेयर करो यार, मजा आने वाला है, बिकॉज एक नया कंसेप्ट होने वाला है, एक नया कंसेप्ट होने वाला है। ध्यान देना इस बात को, एक नया कंसेप्ट होने वाला है। पूरा का पूरा जो 3 मार्क का आंसर है, 4 मार्क का आंसर है, वो सारा का सारा आपको यहां पे देखने के लिए मिलेगा। एवरीवन जल्दी से board paper जुलाई 2023 maharashtra board question paper जुलाई 2023 chemistry का कैसे आता है, ये मैंने कल बताया था, जिसमें हम आज कल के लेक्चर में अगर आपको याद होगा तो हमने ये खत्म कर दिया था, हमारा 1 2 ये खत्म हो गया था, सेक्शन ए और सेक्शन बी हमने खत्म कर दिया था, याद है। और आज हम शुरू करने वाले हैं सेक्शन नंबर सी और सेक्शन नंबर डी आज हम शुरू करने वाले हैं। ये आज शुरू होने वाला है, ये आज शुरू होने वाला है। चलेगा? यस यस यस, चलेगा। यस बच्चा, सीटी का अपडेट मैं इस लेक्चर के बाद आपको बताऊंगा। बहुत जबरदस्त अपडेट आया हुआ है सीटी का, ठीक है, बहुत जबरदस्त अपडेट आया हुआ है। ये लेक्चर जब खत्म होगा तो मैं सीटी का अपडेट आपको देने वाला हूं कि क्या अपडेट आया हुआ है, ठीक है। बहुत, मैं कहूंगा जबरदस्त अपडेट है, ये समझ लो आप। ये मजा आने वाला है, ये समझ लो बस। यस, चलिए शुरू किया जाए आपकी फरमाइश पर। ये रहा आपके सामने section number C, section C.
board paper July 2023। चलिए ये रहा पहला क्वेश्चन, पहला ही क्वेश्चन सेक्शन सी का जो पहला क्वेश्चन है, अटेम्प्ट एनी एट, कोई एट बोला है अटेम्प्ट करने के लिए, ध्यान से देखते चलो, पहले कोई एट बोला है अटेम्प्ट करने के लिए, कोई एट अटेम्प्ट करो। अब क्वेश्चन आपके लिए, सर आठ अटेम्प्ट करने के लिए बोला है तो क्या आप आठ ही कराओगे कि पूरे बारह कराने वाले हो? तो हम पूरा बारह कराएंगे, पूरा का पूरा ट्वेल्व कराने वाले हैं भाई। जल्दी से लिंक को पहले शेयर करो अपने दोस्तों मित्रों यारों में, मजा आने वाला है। Attempt any eight of the following question, कोई भी आठ अटेम्प्ट करो। अब क्या होने वाला है, फिफ-, फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन है। अब इसको बहुत ध्यान से देखो कैसे सॉल्व करना है। ये तीन मार्क्स समझो फ्री का मिलने वाला है। आप खुद देखेंगे सर इतना इजी क्वेश्चन, यार बोर्ड में इतना इजी क्वेश्चन आता है। Calculate the standard enthalpy of the reaction S I O two plus three C से S I C plus two two C O बनता है। यही रिएक्शन इसको बनाना है और उन्होंने कुछ रिएक्शन दिए हुए हैं। तो आप दिमाग चलाओ कि एस आई ओ टू कहां पर है। सर एस आई ओ टू यहां पर है, प्रोडक्ट में दिख रहा है, मुझे वो रिएक्टेंट में चाहिए। मतलब ये जो क्वेश्चन नंबर वन है या जो इंफॉर्मेशन नंबर वन है, इसको रिवर्स करो। क्या करोगे, इसको रिवर्स कर बच्चा, क्या करोगे, रिवर्स करोगे। और जो सेकंड वाला पार्ट बोल रहा है थ्री सी, तो थ्री सी मतलब हो गया कि सी हमको ऐड करना है, ये टू सी है, ये भी सी है। तो इक्वेशन नंबर वन को रिवर्स करो और उसमें इक्वेशन नंबर टू और थ्री ऐड कर दो। समझ में आया कुछ? समझ में आया? क्वेश्चन देख के दिमाग में फिट हो रहा है सब कुछ। तो आंसर में क्या लिखेंगे बोलो, सॉल्यूशन में क्या आएगा, सॉल्यूशन में क्या आएगा बोलो। तो सॉल्यूशन में आपका आने वाला है reverse equation one and add with equation two and three. मतलब ये बोलना चाह रहा है कि भाई वन को रिवर्स करो, तो पहले वन को रिवर्स कर लेते हैं। एस आई ओ टू से S I plus O two बन जाएगा। एस आई ओ टू से रिवर्स कर रहा हूं as per the question, S I O two से S I plus O two बन जाएगा। तो ऐसे केसेस में जो उसका डेल्टा का वैल्यू होगा वो भी रिवर्स हो जाएगा। तो डेल्टा जो आपको दिख रहा है यहाँ पर स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कि डेल्टा आर जो दिख रहा है आपको रिएक्शन का, delta R H naught minus था तो प्लस बन जाएगा नाइन वन वन किलो जूल। सबको समझ में आया? पहला रिएक्शन सबको समझ में आया मैंने क्या किया? कोई डाउट है कहीं पर भी? यस यस यस। अब क्या करेंगे बच्चा, अब इसके बाद वाला जो बोल रहा है दूसरा और तीसरा वैसे का वैसे रख दो। Two C plus O two, two C plus O two, ये देखो जरा Two C plus O two से बन जाएगा टू सी ओ। दिखाई दे रहा है? यस सर। बोलो क्या होगा आंसर? डेल्टा एच नॉट कितना आएगा बोलो? Delta H naught minus two two one, minus two two one kilo joule. क्या बात है सर। इसके बाद बोलो नेक्स्ट वाला इंफॉर्मेशन क्या है? C S I plus C will give S I, यहां पर ऑब्वियस ही बात है एरो आएगा, इस तरह से रहा होगा ये, देख लो दिखाई दे रहा है बच्चा। एस आई प्लस सी से आपको एस आई सी मिल जाएगा, ठीक है। एस आई प्लस सी देख लो, एस आई प्लस सी आपको देगा एस आई सी, और इसका डेल्टा एच नॉट बन जाएगा, माइनस है तो प्लस आ जाएगा, नहीं माइनस ही रहेगा, minus sixty five point three kilo joule. कोई डाउट है? बिल्कुल नहीं सर। ये मैंने इस तरह से कर दिया क्योंकि हमको जो बोला कि हमने वो कर दिया, जो बोला वो कर दिया, खत्म। अब अपना दिमाग चलाना है, बिल्कुल चलाएंगे, बिल्कुल चलाएंगे। देखो यहां पर ऐड करते जाओ, आपको मजा आ जाएगा एकदम। एस आई ओ टू ये हो गया एस, एस आई ओ टू, इसमें टू सी प्लस सी मिलके बन जाएगा three C, three C plus O two, देखते चल बच्चा, plus O two plus S I plus S I. अब ये साइड देखो क्या बचा, S I plus O two plus two C O plus S I C. अब देखो कौन सी चीजें सेम सेम लग रही, काट दो पहले। सर ओ टू यहां पर भी है, ओ टू यहां पर भी है, ऐसा यहां है, ऐसा यहां है, सर ये तो कट गया पूरा का पूरा। अब क्या बचा बच्चा, अब बच गया S I O two plus three C, arrow के बाद बन जाएगा S I C plus two C O. इस इक्वेशन को जरा चेक करो, हमारे नॉर्मल जो क्वेश्चन में बोला था क्या ये उससे मैच हो रहा है, पहले ये देखेंगे आप, क्या ये उससे मैच हो रहा है। देखो जरा, और sir word to word match हो रहा है, मतलब ये वाला वैल्यू भी मुझे क्या करना होगा, वैसे का वैसे यहां पर साइड में कैलकुलेट कर लेना होगा। समझ में आया? समझ में आया कैसे करना है? यहां पे मैं कैलकुलेट करके दिखा देता हूं आपको, ऐसे ही करना है जैसे बता रहा हूं। यहां पर देख लो नाइन, पहले ये माइनस वाले को क्या करेंगे आपस में ऐड कर लो, तो माइनस वाले कितने हो रहे हैं, माइनस टू वन वन और ये सिक्सटी फाइव पॉइंट थ्री, इस तरह से कर लो माइनस के रूप में, तो थ्री आ गया, सिक्स आ गया, एट आ गया, टू आ गया, तो minus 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 two eighty six point three minus में आ गए, बराबर। अब उसमें से क्या करेंगे बच्चा, नाइन नाइन वन में से 286.3 को माइनस कर देंगे। 10 में से 7 गया, 3 गया 7, यहाँ पर बच गया 10, 10 में से 6 गया 4, यहाँ पर भी 10, 10 में से 8 गया 2, यहाँ पर आ गया 8, 8 में से 2 गया 6, 624 प्लस में आएगा। मतलब सर अब हमको समझ में आ गया, ये लाइन दिख रहा है ना आपको, इन दोनों को ऐड करना है, इसको क्या करना है बच्चा, तो आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा therefore delta R H naught जो आएगा हमारा plus two sixty four point seven kilo joule आ जाएगा। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई डाउट है किसी को? कहीं पर भी ऐसा लग रहा है वाह क्या क्वेश्चन था सर, 3 मार्क का क्वेश्चन था हमारे, एकदम बोलते हैं ना जेब में है अब तो, अब टेंशन ही नहीं है, अब टेंशन नहीं है, खत्म। ये सॉल्व करने वाला जो वर्किंग है वो भी आप साइड में रखना, ठीक है, ताकि पता चले कि आपने सॉल्व किया हुआ है। ये 3 मार्क का क्वेश्चन, एग्जामिनर ये देखने वाला है कि आपका प्रोसेस सही है कि नहीं, ये सब सही है कि नहीं, ये आपको वैल्यू रखा है तो आपको समझ आएगा कि हाँ भाई 3 मार्क पूरे मिलेंगे बच्चों को। यस, जल्दी से लिंक को शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग यार, मजा नहीं आ रहा है, मजा नहीं आ रहा है, लिंक को शेयर करो। यस, लिंक को पहले शेयर करो। आया समझ में? मेरी हैंडराइटिंग बहुत खराब है तो क्या मेरे मार्क्स कटेंगे? पढ़ने जैसी हैंडराइटिंग होनी चाहिए, एग्जामिनर पढ़ सके उतनी हैंडराइटिंग आपके होनी चाहिए कम से कम, तो फिर कोई मार्क्स नहीं कटेगा, ठीक है। कंसेप्ट पे कोई मार्क्स नहीं कटेंगे। ओ भाई ये क्या आ गया सर, क्वेश्चन तो जरा देखो, write a short note on Hofmann bromamide degradation reaction. सबको पता है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है, सबको पता है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर। और बोला है नीचे कि convert benzene diazonium chloride to benzene, ये भी इजी क्वेश्चन है। तो आपको 3 मार्क का क्वेश्चन तो कहीं ना कहीं one and half, one and half हो सकता है, या 2 मार्क का वो होगा, 1 मार्क का ये होगा, इस तरह से चलेगा। यस, चलिए देखिए जरा, देखो जरा, ये है मेरे पास Hofmann, Hofmann bromamide degradation, Hofmann bromamide degradation reaction. बहुत ध्यान से देखना बच्चा, हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन कैसे करेंगे, दिमाग चलाते रहो समझ में आ जाएगा। हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन क्या करेंगे बोलो, आपको याद दिला दो कि इसके अंदर ना हम अमाइड लेते थे जिसके अंदर बी आर टू और के ओ एच मिलाते थे, याद आया आपको? उसका पहले थियरी बताना पड़ेगा बिकॉज नोट है, राइट है, शॉर्ट नोट है। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। When amide is reacted with, when amide is reacted with, when amide is reacted with sodium and potassium hydroxide, and potassium hydroxide, comma it gives amine, it gives primary amine, it gives primary amine. चलेगा? In this reaction, in this reaction, in this reaction the number of carbon atom, number of carbon atom decreases, hence it is called as, hence it is called as Hofmann bromamide degrade, मतलब कम हो जाना, आप समझे, bromamide degradation, bromamide degradation reaction. This reaction is also known as, is also known as step down reaction. Step down reaction. Sir step down का मतलब जिसमें रिएक्टेंट के कंपेयर में प्रोडक्ट में कार्बन कम हो जाता है। बोलो क्लियर है एकदम, सब कुछ एकदम क्लियर हो रहा है? <coughs> कोई दिक्कत बच्चा? कोई दिक्कत नहीं सर। अब क्या करेंगे, इसका रिएक्शन दिखाएंगे। तो इसका रिएक्शन देखो यहां दिखा रहा हूं मैं आपके लिए, ये रहा R C double bond O N H two, that is called as amide. क्या मिलाएंगे बच्चा, बी आर टू, यहां पर मिला देंगे के ओ एच। जैसे इसको हम हीट करेंगे यहां से सी डबल बॉन्ड ओ गायब और ये बन जाएंगे आर एन एच टू, ये बन गया मेरा प्राइमरी अमाइन। अब ये सी डबल बॉन्ड ओ जाएगा के के पास, ये बना देगा पोटेशियम कार्बोनेट, के टू सी ओ थ्री बन जाएगा। और उसके बाद ये के और बी आर मिलके बन जाएंगे के बी आर। अब ऐसे केसेस में आप ऑब्जर्व करेंगे कि सर के बी आर में बी आर तो दो है, इसको दो से मल्टीप्लाई करो। अब के कितना हो गया, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, चार हो गया, इसको चार से मल्टीप्लाई करो। अब ओ एच कितना हो गया बच्चा, ओ एच भी आपका ज़्यादा हो गया यहाँ पर, दिखाई दे रहा है? यस सर। तो इसका मतलब कि जो पानी बाहर जाएगा उसको भी आपको देखना पड़ेगा कि एच कितना है, चार यहाँ पर हो गया, ये चार परफेक्ट है तो दो से मल्टीप्लाई करो। वो कितना हो गया, दो यहाँ पर, तीन यहाँ पर, पाँच, चार यहाँ पर, एक यहाँ पर, पाँच। ये परफेक्ट आंसर हो गया। ये आपका जनरल रिएक्शन हुआ। अब इसके रिस्पेक्ट में आपको एक एग्जाम्पल लिखना पड़ेगा।
डायरेक्ट एग्जांपल का आंसर लिखेंगे बिकॉज थियरी आपने ऑलरेडी बता दिया है। तो आर की जगह पे ले लो C H three, C H three, C double bond O, N H two, इसको बोलते हैं एसीटामाइड। दिखाई दे रहा है बच्चा बोर्ड में कैसे रिएक्शंस पूछे जा रहे हैं? ये सारा बोर्ड का पेपर सॉल्व करवा रहा हूं, फ्री में है ना इसलिए कदर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं भाई, कोई दिक्कत नहीं। यस, कहीं पे पैसे दिए होते तो भर भर के जाते थे, अरे पैसा लिया है भाई, अच्छा कंटेंट दे रहा होगा। नहीं, ये फ्री में पढ़ा रहा है तो कुछ भी पढ़ा रहा होगा, ऐसा है क्या? यस, टेंशन मत लो भाई, जरा चैट जरा देख लीजिए क्या बोल रही पब्लिक इधर पे। यस, हॉफमैन डिग्रेडेशन और हॉफमैन एलिमिनेशन में कंफ्यूज हो जाता हूं सर। यस, डिग्रेडेशन, डिग्रेडेशन मतलब कम हो जाना, डिग्रेड, इतना बड़ा चीज है तो इतना हो गया, मतलब कार्बन का नंबर, ट्रिक बता रहा हूं बच्चा। डिग्रेड मतलब कम हो जाना, मतलब कि सर अगर अमाइड रहेगा ना, अमाइड, अमाइड सब नाम में छुपा हुआ है, तुम बच्चा इतना कैसे कंफ्यूज हो सकता है? हॉफमैन ब्रोमा अमाइड, ब्रोमीन लेना है, अमाइड लेना है। डिग्रेड मतलब कि आपका जो अमाइड होगा उसकी मात्रा, उसका कार्बन का नंबर कम हो जाएगा। समझ में आया कैसे करते हैं? और एलिमिनेशन का मतलब ये अल्किन बनाना, खत्म। एलिमिनेशन का मतलब ही अल्किन बनाना है। समझ में आया बच्चा? कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया। क्या करेंगे भाई? सी डबल बॉन्ड गायब, यस सर, वही सेम चीज यहां पर भी, C H three N H two K plus C O three K two C O three plus K B R, लेकिन यहां पर के टू टाइम्स आएगा बिकॉज बी आर दो है और पानी भी दो बार आ जाएगा। यहाँ पर के चार है, चार से मल्टीप्लाई कर दो। ये क्या है सर? मिथाइल अमाइन है। Methyl amine is the correct answer. कोई दिक्कत किसी को भी? दो मार्क आपके एकदम हाथों में है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। बोलो क्या मजेदार कंसेप्ट है, वाह वाह क्या कंसेप्ट है भाई, मजा आ गया। अगला क्वेश्चन था बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड से बेंजीन बनाओ। आपके पास कई ऑप्शन हैं, कुछ भी करके बना सकते हैं। फिलहाल मैं बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड ले लेता हूं। नेक्स्ट पार्ट जो इसका क्वेश्चन का है, एन टू सी एल ले लो, इसमें हम मिला सकते हैं H three P O two hypophosphorous acid, और इसमें ले लिया एच टू ओ। जैसे इनको लेकर रिएक्ट कराऊंगा, ये ओ यहाँ जाएगा, ये बन जाएगा एच थ्री पी ओ थ्री बन जाएगा। ये देखो एच थ्री पी ओ थ्री बन गया, फॉस्फोरस एसिड बन गया। अब क्या बनेगा सर? यहाँ पर एच टू बचा, एक एच टू, एक सी एल, एच सी एल बाहर। इसके बाद क्या बचा? एक एच वहां पे चला जाएगा तो बन जाएगा बेंजीन, और इस प्रोसेस में N two by default gas बन के बाहर हो जाएगा। ये एन टू गैस बन के बाहर हो गया। कितना इजी है सर। ये क्या है? बेंजीन। तीन मार्क का क्वेश्चन है, दो मार्क उसके ऊपर, एक मार्क इसके ऊपर।
ये बन जाएगा बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। बोलो मजा आया, मजा आया? बोलो समझ में आया क्या बच्चा? अरे कोई कंफ्यूजन है तो बोलो ना मेरे भाई, कोई दिक्कत है तो बोलना बच्चा, कितना इजी लग रहा है देख। अगला question, write any three advantage. अब देखो ये ग्रीन Chemistry का क्वेश्चन तीन मार्क वाले में डाल दिया, मतलब इसका एक ही क्वेश्चन आया डायरेक्ट तीन मार्क का यहीं पर आ गया। Any three advantage and disadvantage of nano particle and nano technology, and nano technology. अब एडवांटेज तो कई बार आपने देखा होगा कि ये रिवोल्यूशन लेकर आने वाला है, कंप्यूटिंग फील्ड में तहलका मचाने वाला है, इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में धमाका करने वाला है, है कि नहीं? ऐसा कई बार देखा होगा आपने, यस और नो? यस। तो वही आपको यहां पर क्या करना है बच्चा, एज ए एडवांटेज दिखाना है। तो एडवांटेज तो ये बताना है। और सर इसका डिसएडवांटेज क्या है? <coughs> आपको मालूम होगा कि ये जो बच्चा नैनो पार्टिकल्स होते हैं बहुत बारीक होते हैं, हम अपने आंखों से देख सकते हैं क्या? नहीं देख सकते हैं। अब हमारे सामने वो घूम रहा है लेकिन मुझे पता ही नहीं, कांच का बुरादा, कांच का टुकड़ा, कांच का बुरादा पाउडर धूल मिट्टी में मिला हुआ हमको पता नहीं चल रहा है, हमारे बॉडी के अंदर जाके जमा हो रहा है, जाके जमा हो रहा है, और हमको क्या करेगा बच्चा, हार्म, हार्मफुल इफेक्ट क्रिएट करेगा। ये होता है उसका डिसएडवांटेज, ठीक है। मेडिसिन इंडस्ट्री में डायबिटीज, कैंसर जैसे चीज़ों को हम नैनो टेक्नोलॉजी की मदद से क्या करेंगे, नैनो Chemistry की मदद से हम आगे स्मार्ट ड्रग्स बना सकते हैं, जिसका साइड इफेक्ट भी नहीं रहेगा और साथ में ये बहुत इफेक्टिव भी रहेंगे। ये हो गया एडवांटेज। तो ऐसे कुछ पॉइंटर्स आपको यहाँ पर बताने पड़ेंगे जो यहाँ पर दिया गया है। तो पहला पॉइंट, पॉइंट नंबर वन, एडवांटेज में क्या बोलेंगे आप, थियरी आंसर है। पॉइंट नंबर वन बिल्कुल ऐसे ही लिखने का, revolution in electronics and computing field. पहला पॉइंट खत्म कि भाई ये आपको आने वाले दिनों में एक रिवोल्यूशन क्रिएट करेगा इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटिंग फील्ड में। दूसरा पॉइंट, एनर्जी सेक्टर में आज हम सोलार पैनल इतने बड़े बड़े लगाते हैं, देखा ही नहीं देखा आप लोग ने, बड़े बड़े हम लोग विंड टर्बाइन लगाते हैं, तब जाके ऐसे पंखा चलता है, तब जाके एनर्जी क्रिएट होती है। आने वाले दिनों में सोलार पैनल का साइज छोटा हो सकता है और एनर्जी ज़्यादा मिल सकती है, तो एनर्जी सेक्टर में भी ये तहलका मचा देगा आने वाले दिनों में। यस, तो यस बिल्कुल सही। सेकंड पॉइंट है आपका एनर्जी सेक्टर, जहां पर nano technology will make a solar power more economical, energy storage device will be more efficient. बड़े बड़े पावर हाउस नहीं बनाने पड़ेंगे, छोटी सी बैटरी भी आपको उतनी पावर कंज्यूम कर लेगी जितना आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, नहीं कर रहे हो इस समय। आ रहा समझ में, उतना सारा होने वाला है। यस। और तीसरा मेडिकल फील्ड में मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्मार्ट ड्रग्स हम बनाने वाले, जो बहुत जल्दी काम करेगा without side effect, and of course curing of life threatening disease जो होंगे, लाइक कैंसर हो गया, डायबिटीज हो गया, उनके ऊपर हम काम करेंगे स्मार्ट ड्रग्स की मदद से। ये सारी चीजें होने वाली हैं। ये बच्चा हो गया आपके लिए एडवांटेज। समझ में आया एडवांटेज क्या होता है? कोई दिक्कत सर? इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है? तो ऑफ कोर्स ये है इसका डिसएडवांटेज। ध्यान से देखना जरा, ये क्या है बच्चा, इट्स काइंड ऑफ डिसएडवांटेज।
जहां पर आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। नैनो टेक्नोलॉजी ने स्टैंडर्ड का जो लाइफ का जो स्टैंडर्ड है बच्चा, उसको ऊपर उठा दिया है कि नैनो टेक्नोलॉजी के आने से लोगों का काम बड़ा आसान हो गया है, बहुत तेजी से काम हो गया है, ठीक है। लेकिन उसके साथ में कुछ चीजें प्रॉब्लम भी हुई है। देखो at the same time it has increase the pollution which includes air pollution, जिसमें से कुछ पॉल्यूशन बढ़ गया है। It has increase the pollution जिसमें से एयर पॉल्यूशन है। The pollution caused by nano technology is known as nano pollution. ये एयर पॉल्यूशन क्रिएट करता है जिसको नैनो पॉल्यूशन बोलते हैं। साथ में this kind of pollution is very dangerous for living organism. उसका रीजन है कि nano particle can cause lungs damage inhaled. देखो ये लंग्स डैमेज करेगा। बहुत से लोग सर ये तो एक ही पॉइंट लग रहा है सब, नहीं बच्चा, ये उसको अलग अलग करके देखने वाला है। इनहेल्ड मतलब जब आप अंदर लेते हो, पर्टिकुलर मैटर जब आप अंदर लेते हो तो वो लंग्स में जाके डिपॉजिट होता है ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम में, एंड वो डिपॉजिट होकर क्या करेगा बच्चा, हमारे, हमारा जो बॉडी सिस्टम उसको हार्मफुल इफेक्ट क्रिएट करेगा। तो ये हमारे पास प्यारा सा इंफॉर्मेशन आ गया है आपके लिए। जरा चेक करो यहाँ तक कोई दिक्कत है। तीन मार्क का आंसर, पूरा का पूरा टेंशन ही खत्म, तीन मार्क एकदम बढ़िया से मिल जाएंगे। गफ्फार क्या बोल रहे हैं सर, एन टू के ऊपर एरो लगाना, लगा सकते हैं ना, ऐसे एरो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओ हो हो हो, ओ मेरे भाई जाग जाओ जाग जाओ। सर ये कौन सा क्वेश्चन आ गया? ये क्वेश्चन जब मैं पढ़ा रहा था ना तब भी मैंने बोला था कि ये इंपॉर्टेंट है यार, इसको आप लोग ना ऐसे जाने मत दो, जाने नहीं देंगे तुझे। Write molecular formula and structure of sulphuric acid, peroxy monosulphuric acid और थायोसल्फ्यूरिक एसिड। ये जो पी ब्लॉक चैप्टर होता है, जो पी ब्लॉक चैप्टर है, एलिमेंट्स ग्रुप नंबर 16, 17, 18 है, ट्रस्ट कर बच्चा, वो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ध्यान देना इस बात को, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इस बात का ध्यान देना। आया समझ में? कोई डाउट है किसी को? स्टार्ट किया जाए। ओके, तो पहला है सल्फ्यूरिक एसिड। पहले मैं आपको बता दूं कि ये होते क्या हैं। सल्फ्यूरिक एसिड तो बचपन से पढ़ रहे होंगे आप लोग, H two S O four, H two S O four, H two S O four. Peroxy sulph monosulphuric थोड़ा सा आपके लिए नया रहेगा। सर ये नया नहीं है, आपको क्या करना है बच्चा, कुछ नहीं करना है। ये सल्फ्यूरिक एसिड का जो है ना बच्चा, उसमें एक और ऐड कर दो। देखो कैसे करेंगे, ध्यान देना जरा। स्टार्ट किया जाए। Yes sir. Number A sulphuric acid, number A sulphuric acid, जैसा एग्जाम में पूछा है वैसा ही लिखने का। क्या पूछा है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, तो लिखने का यहां पर molecular formula. Sir molecular formula क्या होता है? बचपन से पढ़ रहे हैं, एक मार्क को तो सबके फिक्स होने चाहिए। ये H two S O four, ये सबके राइट होने चाहिए, सबके राइट होने चाहिए, मैं पहले बोल रहा हूं। लेकिन सर इसका स्ट्रक्चर थोड़ा थोड़ा बहुत डाउट हो जाता है, बहुत सारे बच्चे गड़बड़ घोटाला कर देते हैं। सर मुझे स्ट्रक्चर नहीं मालूम है, मैं क्या करूं, जल्दी बोलो। तो यहां पर आने वाला है स्ट्रक्चर, क्या होगा बच्चा स्ट्रक्चर में जरा बोलो।
स्ट्रक्चर में क्या होगा सर? ये एस दिख रहा है, यस सर। ओ कितना है? चार है, ऐसे ऐसे चार ओ बना दो, कोई दिक्कत नहीं। अब इसकी जगह पे एच लगा दो, दो जगह एस का बॉन्डिंग लगा दो, यहाँ पर दो, यहाँ पर दो। ये देखो, ये बन गया स्ट्रक्चर ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड। मजा आया क्या? मजा आया क्या? पहले बता दो। ऐसा लगा वाह क्या कंसेप्ट है भाई, मजा ही आ गया ये तो। मतलब सल्फ्यूरिक एसिड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये, उसका स्ट्रक्चर ये, कोई दिक्कत? ओ के ऊपर इलेक्ट्रॉन कितना दिखाएंगे सर? अगर दो बॉन्ड है तो चार चार इलेक्ट्रॉन दिखाने का, ऐसा ऐसा चार चार दिखाने का। अरे बाबा, दो दो बॉन्डिंग में कितना इलेक्ट्रॉन दिखाने का? चार चार इलेक्ट्रॉन दिखाने का, कंपलसरी नहीं है। बोलो समझ में आया क्या? समझ में आया? नंबर बी क्या है? पेरोक्सी मोनोसल्फ्यूरिक एसिड, मतलब एक वो एक्स्ट्रा ओ ऐड करना यार, और क्या, एक एक्स्ट्रा ओ ऐड कर दो, खत्म, कहानी खत्म है। मतलब नंबर बी आएगा पेरोक्सी मोनोसल्फ्यूरिक एसिड। तो क्या लिखने का बच्चा इधर लिखने का पहला क्या है सर? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या है बच्चा? ऐसे टाइटल देके लिखने का अच्छे से, क्यों? क्योंकि ना इससे पता चलता है एग्जामिनर को कि हाँ भाई बच्चे ने हमारा रूल फॉलो किया है, मैं जो बोल रहा हूं वो कर रहा है। H two S O five, समझ में आया? अब लिखने का स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बढ़िया से एकदम, या स्ट्रक्चर बोलेंगे तो भी चलेगा। स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे? अरे एस कितना है रे बाबा? सर एस दो है, और पेरोक्सी वर्ड बोला है तो मतलब दो ओ भी पास में होना चाहिए। तो एक एस, चार ओ के बारे में तो हम जानते ही हैं, पढ़ा था हमने अभी अभी H two S O four में। लेकिन बाबा इधर पेरोक्सी बोला है रे बाबा, पेरोक्सी मतलब ओ ज़्यादा हो गया, तो एक और ओ ले लो और इसको एच के साथ अटैच कर दो, इसमें कोई तकलीफ नहीं है। कोई दिक्कत है बच्चा? कहीं पर ऐसा लग रहा है कि तुम बेहोश हो रहे हो तो हमको बता दो। मजा आ रहा है एकदम, मजा आ रहा है? यस यस यस, क्या बात है, क्या बात है, ये हुई ना बात, ये हुई ना बात। यस, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलिए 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 आगे बढ़ते रहिए। Electron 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 electron, खत्म। समझ में आया बच्चा? इसको रहने दो, चलेगा। नहीं दिखाया तो भी इलेक्ट्रॉन दिखाना कंपलसरी है क्या? नहीं, कंपलसरी नहीं है, तुम्हारे लिए बता रहा हूं बस। सर अभी तो तीसरा बाकी है, थायोसल्फ्यूरिक एसिड। अरे तो अपना जगह भी तो बाकी है, टेंशन क्यों ले रहा है बच्चा? इधर देख जरा, तीन मार्क का क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन पूछा गया है। कौन से चैप्टर का है? ग्रुप नंबर 16, 17 और 18। समझ में आ रहा है? थायोसल्फ्यूरिक एसिड, थायो Sulphuric acid. पहले क्या टाइटल डालने का? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या बोलने का? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या होता है सर? अरे सर मॉलिक्यूलर फॉर्मूले में H two S two O three. Sir S भी यहां पे डबल होगा? जी हां, क्यों? <coughs> थायो वर्ड आया है और सल्फर भी आया है। थायो का मतलब होता है सल्फर, पहली बात बता दूं। H दो है, S भी दो है, O यहां पर थ्री है। सर इसका स्ट्रक्चर क्या होगा? अरे देखना बच्चा, सल्फर सल्फर का बॉन्ड बनता हुआ नजर आएगा। एक सल्फर को दूसरे सल्फर से जोड़ दो, इसको बोलते हैं थायो सल्फर। क्या बोलेंगे बच्चा? ये थायो सल्फर हो गया। सर आगे क्या करेंगे? आगे एक ओ, दो ओ, तीन ओ। सर एच दो है तो इसको इधर लगा दो, इसको इधर लगा दो, इधर डबल बॉन्ड कर दो। समझ में आया? ये किसका स्ट्रक्चर हो गया? थायोसल्फ्यूरिक एसिड का स्ट्रक्चर हो गया। मजा आया क्या? सर शौर्य 3.0 कब आएगी बच्चा? मनीषा, शौर्य 3.0 वालों के लिए फिलहाल शौर्य प्लस बैच आई है ताकि आप वैकेशन में बहुत सारा पढ़ाई कर सकें, और जब हमारी शौर्य 3.0 आएगी तो हम आपको शौर्य 3.0 में स्विच कर देंगे। आया समझ में? एकदम क्लियर है तो देर मत कर बच्चा, फटाफट ऐप पर जा और शौर्य प्लस बैच लेकर अपनी क्लास ट्वेल्थ की जर्नी शुरू कर दे बच्ची, ठीक है? बोलो मजा आ गया? अरे सर बवाल हो गया, बवाल। क्या बोलती पब्लिक, मजा आ गया? देख लो जरा, तीन मार्क का आंसर, क्या चमक रहा है ना आंसर, ऐसा नहीं लग रहा तुम्हें? क्या चमचमा रहा है, बढ़िया एकदम लग रहा है। चलो अब आ गया explain optical activity of two chlorobutane. ओ भाई ये क्या है सर, ये कैसा क्वेश्चन आ गया? और एक्सप्लेनेशन में हम डालेंगे क्या इसके अंदर? बड़ा सिंपल है। पहले आप बताएंगे कि टू क्लोरोब्यूटेन को ऑप्टिकल एक्टिविटी है, मतलब कहीं ना कहीं आइसोमेरिज्म की बात कर रहा होगा, ऑप्टिकल आइसोमर की बात कर रहा है। जहां पर हम टू क्लोरोब्यूटेन को अगर हम तोड़ते हैं, देखो इस तरह से, ये मेरे पास टू क्लोरोब्यूटेन है, आपको समझाने के लिए मैं ऐसे बना देता हूं, just for your kind information. दो तीन चार, एक दो नंबर पे क्लोरो। अगर मैं इसको मिरर के सामने देखूं तो मैं इसको इस रूप में पाऊंगा। एग्री कर रहे हो? अरे सर हंड्रेड परसेंट। ये भाई साहब जो है ना चार अलग अलग कंपोनेंट से जुड़े हैं, इसीलिए ये कायरल सेंटर कंटेन करते हैं, और कायरल सेंटर जिसके पास होता है वो ऑप्टिकली एक्टिविटी नेचर दिखाता ही दिखाता है। क्या मैं बोल सकता हूं कि they are non superimposable of each other? क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको काट कर इसके ऊपर चिपकाऊंगा तो Cl के ऊपर कौन फिट बैठेगा? H बैठेगा, क्योंकि गलत है। They are non superimposable of each other, imposable, imposable of each other, non superimposable of each other. समझ में आया बच्चा? यस।
तो आंसर कैसे लिखेंगे सर? तो आंसर में जरा देख लो, यहाँ पर बड़ा बेसिक सा पैटर्न होने वाला है। यहाँ पे देख बच्चा, बहुत ध्यान से देखना जरा, क्या बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखो। जब ये समझाया पहले मैंने आपको, पीछे ब्लैंक साइड रखा है मैंने। जब भी हम ऑप्टिकल एक्टिविटी ऑफ टू क्लोरोब्यूटेन बोलेंगे तब आपके दिमाग में एक चीज उड़नी चाहिए। क्या उड़नी चाहिए? कि ये जो दोनों दिख रहे हैं हमको, ये दोनों के दोनों क्या दिखाएंगे बच्चा? ऑप्टिकल आइसोमर दिखाएंगे। क्या दिखाएंगे? ऑप्टिकल आइसोमर दिखाएंगे। समझ में आ रहा है? तो हमारा आंसर यहां से स्टार्ट होने जा रहा है, जरा ध्यान देना। तो हम बोलेंगे the compound which are non superimposable, non superimposable, the compound which are non superimposable mirror image, the compound which are non superimposable mirror image of each other shows optical activity and they contain at least, at least one chiral carbon, at least one chiral atom लिख दूं, at least one chiral atom, ठीक है। पैराग्राफ चेंज, क्योंकि हमको अब बात करना है किसके बारे में, टू क्लोरोब्यूटेन के बारे में। In two chlorobutane, in two chlorobutane one chiral carbon, one carbon chiral atom या कार्बन बोलेंगे तो भी चलेगा, one chiral carbon is present in the structure, चलेगा। अब आप क्या करोगे, स्ट्रक्चर बनाओगे इसका, जो मैंने पीछे दिखाया था। ये सी एल हो गया, यहां पर ले लो सी एच थ्री, यहां पे ले लो सी टू एच फाइव, यहां पे ले लो एच, इसके ऊपर स्टार मार्क कर दो, that is called as chiral centre. कुछ गया दिमाग में? कुछ गया दिमाग में बच्चा? कोई डाउट है किसी को भी? यस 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 यस, ये भी चलेगा बच्चा, परफेक्ट परफेक्ट गैफर बच्चा, वो भी चलेगा। क्या आपने बोला कि सर अगर हमने थोड़ा सा ऑप्टिकल एक्टिविटी का डेफिनेशन दिखा तो चलेगा क्या? हाँ चलेगा। ये नॉन सुपर इंपोजिबल मिरर इमेज आपके लिए इंपॉर्टेंट होना चाहिए, वो ध्यान देना, ठीक है। अब क्वेश्चन आ रहा है कि सर इसका क्या करेंगे, तो यस, अब इसका वो स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा जिसकी हमें तलाश है। The optical activity The optical activity of 2 chlorobutane is given as 2 chlorobutane is given as, यहां पर आप दिखा दो अच्छे से इसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी कैसे हो रही है। तो यहां पर ले लिया आपने C H three C L H, नीचे ले लिया सी टू एच फाइव, यहां पर स्टार मार्क, यहां पर लगा दिया मिरर, लेबलिंग करते चलना, लेबलिंग करते चलना, ये चीज बन जाएगा। ये अगर मेरा डी वाला फॉर्म है, ये हम कंसिडरेशन में डालते हैं कि ये डी है, तो अगर ये डी है तो ये क्या बन जाएगा, ये सी एल यहाँ पर आ गया सर, एच यहाँ पर आ गया, ये साहब बन जाएंगे सी एच थ्री, नीचे बन जाएगा C two H five, chiral centre अभी भी है लेकिन ये बन जाएगा L form. They are non superimposable of each other, they are non superimposable of each other, non superimposable of each other. हमको बोला एक्सप्लेन करने के लिए, ये हमारा कंप्लीट एक्सप्लेनेशन हो गया। ये भाई एग्जाम में पूछेंगे। लैक्टिक एसिड का एक बार आया था, पता है आपको, एक बार क्वेश्चन में लैक्टिक एसिड आ गया था कि लैक्टिक एसिड के बारे में बताओ, उधर भी पब्लिक भी हो सर ये क्या है। जनरल रिएक्शन लिखना जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है अगर आपको शॉर्ट नोट पूछा गया है तो। Yes, CT date postponed, postponed कह सकते हो पीसीएम वालों के लिए, खुशी का माहौल तो है थोड़ा सा, ज्यादा नहीं लेकिन बस खुशी का माहौल तो है, ज्यादा नहीं थोड़ा बहुत है। वीडियो बनाऊंगा बच्चा मैं डिटेल में पूरा एक्सप्लेनेशन बताऊंगा आपको कैसे हुआ है क्या हुआ है, ठीक है, पूरा सब कुछ समझाऊंगा आपको कि पीसीएम का किस तरह से आपका शिफ्ट हुआ है क्या हुआ है, ठीक है, टेंशन मत लेना। <coughs> चलिए शुरू किया जाए। Write different oxidation status of manganese and why M two plus is more stable. Question ये है भाई, डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है। स्टार्ट किया जाए आंसर। यस सर, देख लीजिए, देख लीजिए सर ये क्या करवा रहे हो, ये पूरा बोर्ड का पेपर सॉल्व करवा रहा हूं। जिनको नहीं पता है, जिनको नहीं पता है, पूरा बोर्ड का पेपर सॉल्व करवा रहा हूं बच्चा। फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन मैं फिर से बता दूं कि पूरा का पूरा बोर्ड का पेपर सॉल्व हो रहा है जुलाई 2023 वाला। तो आप बोलेंगे the electronic configuration of the electronic configuration of Mn25 is, पहले उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बता दो। Mn का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है भाई, आर्गन, बहुत बढ़िया, three D five four S two. अब इसको बॉक्स के रूप में बनाना शुरू करो, क्योंकि हमको पूछा है डिफरेंट ऑक्सीडेशन बताने के लिए बोला है, ठीक है। और तीन मार्क का क्वेश्चन है तो डायरेक्टली मत बताओ, पहले थोड़ा सा दिखाओ कैसे आया होगा ये।
ये फोर एस और ये थ्री डी, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन रहा होगा, ठीक है। ये ऐसा है, तब आप बोलेंगे द डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट। अब आपको बताना पड़ेगा the different oxidation state is, अब यहां से दो निकालो पहले, प्लस टू, फिर यहां से एक जाएगा तो प्लस थ्री, अब यहां से एक जाएगा तो प्लस फोर, फिर plus five, plus six, plus seven. ये राइट आंसर हो गया। <coughs> देख लो ये राइट आंसर हो गया। कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी? यस बच्चा सचिन, टिंडर ऐप पर आ गया क्या बच्चा तू? लग तो ऐसा ही रहा है, हैं? नहीं लग तो ऐसा ही रहा है मुझे। चलो यहां पर आ जाओ। Different oxidation state is plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven. क्या बात है सर। आगे पूछा why plus two oxidation state of manganese more stable. चलिए वो भी देख लेते हैं क्या होता है। तो अगेन ध्यान देना बच्चा, सिंस एम एन ट्वेंटी फाइव जो होता है वो इस तरह से दिखाता है, three D five four S two. अगर हम बोलेंगे कि यार M N two plus stable क्यों होता है, तो आप जरा सोचो, जब हम एम एन को टू प्लस के रूप में लेंगे तो आंसर क्या बच जाएगा? आंसर बच जाएगा थ्री डी फाइव। यस, अब नीचे लिखो, when manganese, when manganese shows plus 2, then its electronic configuration becomes, then its electronic configuration becomes, then its electronic configuration becomes, then its electronic configuration becomes argon, बोलो three D five, in which d orbital is half filled, in which d orbital is half filled. चलेगा? The half filled d orbital, the half filled d orbital gives extra stability, gives extra stability.
Hence, hence manganese is more stable, hence manganese is more stable on plus two. बोलो समझ में आ गया प्लस टू पर वो ज्यादा स्टेबल क्यों होता है? लॉजिक के साथ खेलना सीखो आप। आ रहा समझ में? यस बच्चा, नंबर पे आप दोगे तो मुझे समझता है, प्लीज रिप्लाई कर दो। क्या बोल रहे हैं भाई? एसिड में है। अच्छा, यहाँ पर रिप्लाई कैसे देंगे हम? चैट में, चैट में अगर आप जो पूछेंगे तो हम जनरल रिप्लाई करेंगे ना। अगर आप हमारे ऐप में होंगे तो वहाँ पर आपको एक स्पेसिफिक नंबर होगा, अगर आप किसी बैच में होंगे तो एक स्पेसिफिक नंबर होगा, वहाँ पर बस आप टाइप करके डाल दो। कभी ऐसा होता है कि भाई मैसेज देख लिया और रिप्लाई नहीं गया तो आप दोबारा से क्वेश्चन मार्क भेज दो, ठीक है, तो वो अल्टीमेटली रिप्लाई में ऊपर आ जाएगा और आपको रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है, कभी ऐसा हुआ तो। यस, मिरर की जगह निकोल प्रिज्म चलता है क्या? नहीं चलेगा। मिरर की जगह पे निकोल प्रिज्म नहीं चलेगा। निकोल प्रिज्म जो होता है मतलब ट्रांसपेरेंट होता है, ट्रांसपेरेंट, वो अंदर निकल जाएगा बाहर, वो नहीं करना है यहाँ पर। यहाँ पर मिरर लेना है, जो चेहरा देखते हैं ना, चेहरा क्यों देखते हो, दिल में उतर के देखो ना, मालूम पड़ा तुम ये गाना गा रहे बैठ के, सर चेहरे पे क्यों जा रहे हो। चलो, prepare the following using methyl magnesium iodide, मतलब सर मतलब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यार, और क्या, जोक ऑफ द डे है, और क्या पूछ रहा है देखो, मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड। सबसे बड़ी बात थियरी नहीं लिखना होगा, क्यों? तीन मार्क का क्वेश्चन है और तीन कंप्लीट रिएक्शन है। मैं फिर से बता रहा हूं, अगर कंप्लीट तीन तीन रिएक्शन आ गए तो थियरी का इंपॉर्टेंस नहीं होता है। एक रिएक्शन एक मार्क का, क्योंकि ये कोई छोटा रिएक्शन नहीं है बच्चा, ये बड़ा वाला रिएक्शन है, आपको पता होगा। यस, तो इस बात का ध्यान देना। चलेगा, डन, आगे बढ़ा जाए। यस यस यस, चलिए स्टार्ट करते हैं। ओ माय गॉड, चलिए शुरू करते हैं, स्टार्ट किया जाए। ओके दैट्स ग्रेट। तो चल बच्चा शुरू करते हैं। पहला रिएक्शन इथेनॉल प्लस नहीं, प्रिपेयर द फॉलोइंग, मतलब इथेनॉल बनाना है और मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड से बनाना है। तो सर पहले हमको समझा देता हूं मैं आपको, आपको खुद ऐसा लगेगा सर कितना इजी पेपर आया था। देखो, अगर आपने पढ़ा होगा कि फॉर्मल्डिहाइड में ले लूं और प्लस ग्रिग्नार्ड ले लूं तो वन डिग्री अल्कोहल बनता है, कुछ याद आया? ये वही वाला कंडीशन है। और अगर मैं दूसरा बनाना है मुझे तो मुझे एसिटल्डिहाइड लेना पड़ेगा। तो अगर मैं एसिटल्डिहाइड प्लस ऊपर वाला ग्रिग्नार्ड ले लूँ तब हमको सेकेंडरी अल्कोहल मिल जाएगा जो आपको आंसर में दिया गया है। और अगर मैं कीटोन ले लूँ, ओ भाई वाह वाह क्या बात है, ये बन जाएगा टर्शरी अल्कोहल। क्या ये बात समझ में आई? बोलो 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 मेरे भाई, मजा आ रहा है? यस यस यस। चलिए शुरू करते हैं फिर। तीन रिएक्शन मजेदार तरीके से होने वाला है। पहला रिएक्शन क्या है? नंबर ए है कि वन है? नंबर ए है, तो हम लेने वाले हैं नंबर ए। ठीक है, क्या लेंगे सर? फॉर्मल्डिहाइड। ये रहा फॉर्मल्डिहाइड। क्या मिलाने की बात हो रही है फॉर्मल्डिहाइड में, जल्दी से बोलो सर। फॉर्मल्डिहाइड में हम मिलाएंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, मतलब C H three M G I, B R मत बोलना क्योंकि आई बोला है पेपर में। कंडीशन पे ले लेना ड्राई ईथर। अब, अब क्या होगा? अब ये एम जी की बेवफाई के चर्चे होंगे। ये एम जी भाई साहब यहां से टूटेंगे, जाएंगे ओ के पास। उसने सी एच थ्री को धोखा दे दिया। यस, सी एच थ्री बैठ के गाना गाएगा। सी एच थ्री क्या करेगा बच्चा? बैठ के गाना गाएगा, तेरी बेवफाई को भूला ना सकेंगे, चाहेंगे भी तो हम मुस्कुरा ना सकेंगे। ये एम जी यहां चला गया भाई, यहां पर आंसर बन जाएगा एच ओ, ओ से अटैच हो गया है एम जी आई, दिख रहा है। नीचे आ जाएगा सी एच थ्री, आगे आ जाएगा यहां पर देखो एच वैसे का वैसे जैसे पहले था। ये कंपोनेंट पूरा का पूरा दिखाई दे रहा है, that is called as proper complex बन गया है। अब इसमें हम पानी मिलाएंगे, इसमें हम क्या मिलाएंगे बच्चा? पानी मिलाएंगे। आज ब्लू है पानी पानी, एम जी आई बाहर। आंसर क्या बनेगा सर? आंसर आपके सामने देखो, नीचे सी एच थ्री है, फिर ये सी एच टू है, आगे ओ एच है, यहां से बाहर चला गया है आई और ओ एच। ये देखो, ये देखो, इसको बोलेंगे भाई ये तो बन चुका है ethyl alcohol, that is also called as ethanol. जैसा पेपर में दिया है वैसा लिखने का, इथेनॉल। मजा आया क्या? मजा आया क्या? पहला क्वेश्चन उड़ गया सर, चालू होते ही खत्म हो गया है, तो चालू होते ही खत्म हो गया। देखो ऐसा नहीं लग रहा तुम्हें, अरे सर ये क्या हो गया? यस है कि नहीं? यस, अरे यस और नो, एग्री कर रहे हो? यस सर। चलिए दूसरा क्या है सर? दूसरा क्या है? नंबर बी तो देखो जरा, नंबर बी तो जरा देख बच्चा। ये है मेरे पास एसिटल्डिहाइड। क्या है एसिटल्डिहाइड में क्या मिला दिया? मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड। किसके प्रेजेंस में? ड्राई ईथर। बोर्ड का पेपर है, डी ई मत लिख कर आ जाना, पूरा कंप्लीट होना चाहिए। ये C H three M G के साथ आई यहां जाएगा। सर ये एरो बना के दिखाना है क्या? जरूरी नहीं है, इसके लिए जरूरी नहीं है बनाना, ठीक है। ये नाम इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये नाम आप ले रहे हो।
नाम आ गया एसिटल्डिहाइड। क्या नाम आ गया बच्चा? एसिटल्डिहाइड में क्या मिलाया बोलो? मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड मिला दिया। ये भाई साहब पूरा उठ के वहां चला जाएगा, मतलब यहां पर आंसर बन जाएगा C H three C O के ऊपर आ गया एम जी आई, ओ हो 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 क्या बात है, नीचे एच, उसके नीचे आ गया सी एच थ्री, ये बन जाएगा एक बहुत बढ़िया सा कॉम्प्लेक्स। क्या बनेगा बच्चा? एक बहुत बढ़िया वाला कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। और जैसे ही कॉम्प्लेक्स बनेगा, ओ मेरे भाई इधर देखो जरा, इधर देखो, ये रहा M G I O H tata bye bye. अब बोलो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा सी एच थ्री सी, ऊपर आ गया ओ एच, यहाँ पर आ गया एच, नीचे आ गया सी एच थ्री। ये देखो जरा क्या बन गया, एम जी के ऊपर, एम जी के ऊपर आई और O H tata bye bye. Answer क्या बन गया जिसकी आपको तलाश थी, propane dash two dash ol. यही आप बोल रहे थे, यही आपका आंसर है। बोलो मजा आया? नंबर सी बताओ सर, नंबर सी क्या है? तीन तीन मार्क का क्वेश्चन है बच्चा, इससे आप बाहर नहीं भाग सकते, ये करना ही पड़ेगा सब। एसीटोन ले लो सर, ये सब हमारे पेपर में आ जाए तो मजा ही आ जाए। अरे यही सब आएगा, तुम्हें क्या लग रहा है पेपर कुछ हवे से निकलेगा? बिल्कुल नहीं, यही सब आएगा। समझ में आया? क्लियर है? कोई डाउट? बहुत ध्यान से देखो, यहां देखो जरा, एसीटोन में क्या मिला दिया? Grignard reagent C H three M G I, किसके प्रेजेंस में सर? तो हम बोलेंगे ड्राई ईथर के प्रेजेंस में। एम जी आई चला गया ओ के पास, आंसर आ जाएगा सी, उससे अटैच हो गया ओ एम जी आई। देखते चलो सी एच थ्री, नीचे भी आ गया सी एच थ्री। ये भाई साहब को क्या बोलेंगे? कॉम्प्लेक्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? कॉम्प्लेक्स बोलेंगे। यहाँ पर एच ओ एच है, एच प्लस बाहर, ये उधर चला जाएगा। अब हमारा प्यारा सा आंसर बन जाएगा C H three C O H. ये देखो, ये देखो, तीन मार्क का आंसर देख रहे हो कैसा चमक रहा है। ओहो हो हो, नाम बोलो सर। दो नंबर पे मिथाइल प्रोपेन के दो नंबर पे ऑल। यही क्वेश्चन पूछा था ना हमको, जरा चेक करो पीछे वाला कुछ स्लाइड पहले देखो जरा, two methyl propane two ol, ये हमारा करेक्ट आंसर है। एक मार्क यहां पर, एक मार्क यहां पर, एक मार्क यहां पर, चमचमाता हुआ आंसर एकदम। अगला क्वेश्चन, डिफाइन इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट। ये तो अभी मैंने रिसेंटली कराया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी, इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट क्या होता है, और पूछ रहा है relation between freezing point depression and molar mass of a solute. भाई छप गया, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, मजा आ गया देख के। क्या है सर इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट, याद है कि भूल गए? कुछ याद रहा कुछ भूल गए। देखो इब्लोस्कोपिक जो है ना बच्चा बॉइलिंग पॉइंट से रिलेट करता है, नीचे पूछा है फ्रीजिंग पॉइंट, तो गड़बड़ मत कर देना आप। इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट।
बोलो क्या होगा answer? The ebullioscopic constant, ebullioscopic constant, ebullioscopic constant, ebullioscopic constant is boiling point, boiling, ebullioscopic constant is a boiling point elevation. सही मायने में इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट जो है ना बच्चा, वो बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन है, produced by, produced by one molal solution, one molal solution, produced by one molal solution, produced by one molal solution. नीचे थोड़ा सा आप लिख सकते हो अपने रेफरेंस के लिए कि since delta TB equal to KB into M, if M equal to 1, then of course my KB equal to delta TB. यही हमारा डेफिनेशन भी है। एक मार्क आपको लेने से कोई नहीं रोक सकता। सर ये 3 मार्क का क्वेश्चन आप एक मार्क क्यों दे रहे हो? अरे बचे हुए 2 मार्क हम अगले पेपर में बताएंगे, अगले स्लाइड में बताएंगे, ठीक है। अगला स्लाइड में <coughs> derive the relation between freezing point depression and molar mass of a solute. Again बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। तो हम बोलेंगे सिंस वी नो दैट, नहीं जानते हो सर, बाजू वाले से छापा है तो भी लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। We know that delta T F, freezing point वाला बोल रहा है, ध्यान देना, K F into M, equation number 1 specify कर दो, where K F equal to cryoscopic constant, K F equal to cryoscopic constant, ध्यान से देखना बच्चा, and M equal to molality. याद रहेगा, बहुत अच्छे से याद रहेगा। अब हम क्या करेंगे सर, अब हम मोलालिटी के पीछे भागेंगे। सिंस मोलालिटी जो होती है स्मॉल एम, वो moles of a solute, moles of a solute that is N two divide by, ध्यान देना बच्चा, बहुत सारे लोग गलती करके बैठे हुए हैं इसमें, जल्दबाजी में गलती होती है, यहां पर गड़बड़ करते हैं, यहां पर आएगा मास ऑफ सॉल्वेंट, वो भी किसमें, केजी में, वो भी किसमें बच्चा, केजी में। समझ में आया? कोई दिक्कत है तो यहां पर आप ऐसे दिखा दो, W one in K G, ठीक है, ये डब्ल्यू वन चाहिए लेकिन के जी में चाहिए, तो मैं सिंपल लिख सकता हूँ कि एम इक्वल टू फिलहाल N two upon W one में इंटरेस्ट है जो कि के जी में होनी चाहिए। ये हमारा इक्वेशन नंबर टू हो गया। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं सर, बड़ा प्यारा चल रहा है इन्फॉर्मेशन, बहुत मज़ेदार लग रहा है। अब हम एन टू को पकड़ेंगे। सिंस एन टू जो होता है ना वो होता है मोल, और मोल का फॉर्मूला है mass upon molar mass. Mass बोले तो W two upon M two, ये समझा? यस सर। और साथ में हमको ये भी बताना है कि ये हमको डब्ल्यू वन चाहिए किसमें, के जी में। तो हम बोलेंगे let the mass of a solvent is W one gram. मान लो कि ये डब्ल्यू वन ग्राम है, अब इसको अगर हमको किलोग्राम बनाना है तो हम बोलेंगे mass of solvent equal to W one को हम हज़ार से डिवाइड करेंगे तब जाके वो किलोग्राम बनेगा। अब ये इंफॉर्मेशन मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चा, स्विच करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखने का सब्सटीट्यूट, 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 ये क्वेश्चन नंबर वन है कि टू है, टू है sorry. Substitute these values, substitute these values, substitute these values in equation two, in equation two. तब सर क्या बनेगा, equation, the equation two becomes, the equation two becomes, equation two becomes, बोलो क्या बन जाएगा सर, इक्वेशन टू में है क्या वो तो बताओ, एम वाला इक्वेशन, तो एम वाला इक्वेशन क्या बनेगा, देखो यहाँ पर एम वाला इक्वेशन का एन टू मतलब है W two upon M two, तो लिखने का यहाँ पर W two upon M two. भाई मैं अपॉन को ना ऐसे डिवाइड दिखा देता हूँ, लेकिन डब्ल्यू वन की जगह पे क्या आएगा, डब्ल्यू वन अपॉन एक हज़ार आएगा किलोग्राम में। अब सिंपल मैथ्स क्लास सेवन क्लास सिक्स का मैथ्स है, अगर कभी डिवाइड आ गया तो उसको मल्टीप्लाई करने का और उसको उल्टा कर देने का। याद आया? बहुत बढ़िया से याद आ गया। ये हो गया मेरा इक्वेशन नंबर थ्री। अब इसको मैं सब्सटीट्यूट करूंगा इक्वेशन थ्री को वन में। सब्सटीट्यूट इक्वेशन थ्री इन इक्वेशन वन, और हमारा प्यारा सा इंफॉर्मेशन रेडी हो रहा है। के बी इंटू, के बी नहीं चाहिए, के एफ है ना बच्चा, तो delta T F equal to K F into, ये छापने का पूरा डब्ल्यू टू इंटू एक हजार divide by M two into W one. क्या मजा आया सर, मजा अलग लेवल का आ रहा है, क्योंकि हमको क्वेश्चन सॉल्व करने आ रहा है बोर्ड के, वो भी अलग लेवल का मजा आ रहा है। यस, Yes Sanjay, oh my God, Sanjay बेहोश हो रहा है बच्चा, मुझे लगा board paper सॉल्व कर रहा था भाई। यहाँ तक बच्चा संजय तुम्हारे लिए खास एकदम, यस एकदम खास। तुम जरा देखो, बोला इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट क्या होता है? Ebullioscopic constant is the boiling point elevation. Sir ये क्या होता है पहले हमको ये बताओ, ये क्या होता है? देख बच्चा हमारा एक फॉर्मूला है delta T B equal to K B into M, दिखाई दे रहा है सब लोग वापस से देखो एकदम बढ़िया से, delta T B equal to K B into M, yes sir. तो अगर मैं इस एम को वन मान लूं तो हमारा ये के बी जो कि इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट है वो किसके बराबर हो गया? डेल्टा टी बी के बराबर हो जाएगा। ऐसा करते हो ना आप लोग फिजिक्स में, कोई फॉर्मूला उसको एक जगह पे वन मान के बाकी को वैल्यू निकाल देते हो, है कि नहीं? तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चा, K B equal to delta T B. समझ में आया? समझ में आया बच्चा? कोई डाउट कहीं पर भी प्रथमेश, कोई डाउट है बच्चा? कोई कंफ्यूजन? एकदम क्लियर है? यस सर। अब क्या करेंगे बोलो, अब क्या करेंगे सर? ये है आपका इक्वेशन, हमको रिलेशन निकालना है। सारे बच्चे ध्यान दो यहाँ पर, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर सर आप ही कल लिखते चले हमको कुछ पता नहीं चला कौन कहाँ जा रहा है, सब कुछ डिटेल में होने वाला है। देखो यहाँ पर हम जानते हैं कि डेल्टा टी एफ जो है ना के एफ इंटू एम के बराबर होता है। ये हमारा फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन का फॉर्मूला होता है। इसका फॉर्मूला है फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन का फॉर्मूला होता है। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत? Delta T F equal to K F into M. Sir ये जो के एफ है ना वैसे का वैसे रहेगा, डेल्टा टी एफ वैसे का वैसे रहेगा, लेकिन ये एम सर जो होता है ना मोलालिटी होती है, इसका कुछ तो वैल्यू होता है सर। मोलारिटी और मोलालिटी में बहुत फर्क है। मोलारिटी में लीटर वर्ड आता है, क्या बोला मैंने? मोलारिटी में लीटर वर्ड आता है, लीटर, और मोलालिटी में मास आता है। तो यहां पर वही बोला गया, के एफ आपका क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है, एम आपका मोलालिटी है। अब मोलालिटी का फॉर्मूला क्या बोलते हैं? Moles of a solute divide by mass of a solvent. देखो मास आ गया, वो भी किसमें होना चाहिए? मास किलोग्राम में। तो हमारा मोलालिटी का फॉर्मूला बन जाएगा N two upon W one in K G. बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस, बोलो समझ में आया बच्चा? गौजे आजम रिप्लाई, जैसे कि आप कहीं पर जाते हो तो बच्चा को, जैसे कि अभी मैं अगर एक जनरल एग्जांपल देता हूँ, आपको रिप्लाई मिलता है कि नहीं मिलता है बच्चा व्हाट्सएप पे? हमारा मोबाइल हमारे सामने है, तुम्हारा एक भी मैसेज नहीं है बच्चा, सब पे रिप्लाई गया हुआ है, हमने चेक कर लिया आपका नाम नंबर, ठीक है। यस, अगर आपको लग रहा है कि मुझे रिप्लाई देना तो वहां पे लिखने का कि सर मुझे Sovind sir से बात करनी है, मैं सामने से कॉल करता हूं बच्चों को। यहाँ पे कितने बच्चे जिनसे मैंने बात किया होगा, मेंटरशिप होती है, गाइडेंस होती है, स्ट्रेटेजी पूछते हैं सर कैसे आगे बढ़ना है, बोर्ड और सीडीओ को कैसे मैनेज करना है, बहुत सारी चीजें होती हैं। लेकिन बच्चा तू बस डाउट पूछेगा सर ये क्वेश्चन का आंसर बताओ, तो क्वेश्चन का आंसर बताने के लिए हमारी टीम है भाई रे भाई, आपको वेल प्रिपेयर्ड आंसर मिलता होगा। यस और नो? यस और नो, जल्दी से बोलो। यस। मुझसे अगर पर्सनली आपको लग रहा है कि सर आपसे बात करनी है, यस, तो वहां पे लिखने का कि मुझे सर से बात करनी, तो हमारी टीम हमको फोन लगा दे देगी कि भाई लो ये बच्चे से बात करो, बच्चे को बात, बात करना है, गाइड करना है थोड़ा सा इसको। यस, तो टेंशन नहीं लेना बच्चा। Molality, moles of a solute N two, mass of a solvent W one. Sir M equal to N two upon W one आ गया। यस सर, एन टू क्या है, W two upon M two. क्या बोलेंगे, फिर से देखो जरा, फिर से देखो, W two upon M. Sir ये कहाँ से मालूम पड़ा? अरे मोल का फॉर्मूला है, बचपन में पढ़ा था, mass upon molar mass, mass upon molar mass, एकदम बेसिक से बता रहा हूँ, मास अपॉन मोलार मास। अच्छा ये फॉर्मूला मिल गया। डब्ल्यू वन को हमने ग्राम में लिया, इसको किलोग्राम में लेने के लिए हज़ार से डिवाइड कर दो, क्योंकि रूल है ग्राम को किलोग्राम करने के लिए हज़ार से डिवाइड करते हैं। तो ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू उठा के इन दोनों में डाल दो इस तरह से, समझा। और जैसे हम इसमें पुटअप करेंगे तो आपको तो मालूम ही है क्या होने वाला है। देखो substitute this value in equation number two, तो इक्वेशन टू हमारा बन जाएगा कुछ इस तरह से। इक्वेशन टू मतलब एम वाला वैल्यू कुछ ऐसा बन जाएगा, W two upon M two divide by W one upon thousand, इसको मल्टीप्लाई किया, ये ऊपर चला जाएगा, ये आपका इक्वेशन आ गया। लास्ट वाले इक्वेशन में, फर्स्ट वाले में इसमें पुटअप कर दो, ए एफ वैसे का वैसे, डेल्टा टी एफ वैसे का वैसे, एम की जगह पे ये भाई साहब आ गए, एम की जगह पे ये भाई साहब आ गए। बोलो मजा आया, अब लग रहा है वाह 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 सर वाह। तीन मार्क तो हमारे पक्के हो रहे हैं, धीरे धीरे तीन मार्क हमारे पक्के हो रहे हैं। यस, अभी क्वेश्चन आ रहा है आपका, प्रीलियम में क्वेश्चन अलग ही पूछ रहे हैं, ठीक है ना बच्चा। देखो हर कॉलेज का अपना अपना पैटर्न होता है पेपर बनाने का। कोई कॉलेज बोर्ड के हिसाब से बनाता है, कोई बोलता है कि आप तो बच्चों की बैंड बजा के मानेंगे हम लोग, तो भलता ही पेपर निकालते हैं जानबूझ के, ताकि बच्चों लोग को ना बोलते ना उनको एकदम रियलाइज करवा दे कि तुमको कुछ नहीं आता है, तुम लोग एकदम तड़ीपार लोग हो, कुछ नहीं आता तुम्हें, तो वो रियलाइजेशन करवाने के लिए पेपर एकदम भलता ही निकालेंगे। शायद आपके कॉलेज में ऐसा ही होगा। यस, खुन्नस निकाल रहे होंगे, बट टेंशन मतलब बोर्ड में कोई खुन्नस नहीं निकालेगा। बोर्ड पूरे maharashtra के लिए होता है, एक कॉलेज के लिए नहीं होता है। तुम रिलैक्स रहो। बोर्ड में एक आइडियल पेपर आता है जहाँ पर कमजोर बच्चों का भी ध्यान रखा जाता है, मीडियम बच्चों का भी ध्यान रखा जाता है, और जो टॉपर होते हैं उनका भी ध्यान रखा जाता है। आया समझ में? तो आप एकदम रिलैक्स रहो और बढ़िया से करो, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> अगला question, define buffer solution. Buffer solution को बताओ और चार एप्लीकेशन, देखो चार एप्लीकेशन में दो मार्क हो गए और बफर सोल्यूशन के डेफिनेशन में एक मार्क हो गए। क्लियर है? क्लियर है क्या सर बफर सोल्यूशन क्या होता है? इधर देखो ना जरा यार, तुमको बता रहा हूं, पूरा एक्सप्लेन करूंगा एकदम बढ़िया से। ये रहा एक बीकर, इस बीकर में एक बंदा है, बीकर में बंदा नहीं है, बीकर के बाहर एक बंदा है, ठीक है। कौन है सर? अरे वही अपना बाबू, और क्या। ये देखो इधर बाबू खड़ा है, क्या करने के लिए खड़ा है? जादू दिखा रहा है सबको, सबको जादू दिखा रहा है, सबको क्या दिखा रहा है? जादू दिखा रहा है। कैसे जादू दिखा रहा है? क्या बोल रहा है मालूम है? बोलता है ये बहुत अच्छा पीएच है, इसका पीएच दो है, और सबको बोल रहा है कि तुम इसके अंदर और बढ़िया बेस डालो, अच्छा अच्छा बेस डालो, ताकि इसका पीएच बढ़ के ना दस बारह हो जाना चाहिए। लेकिन बाबू बोलता है मैं एक जादू मंत्र करूंगा और ये पीएच रुक जाएगा। समझ रहे बाबू क्या कर रहा है, चूरन दे रहा है। ये बाबू ने क्या किया, एक सोल्यूशन लिया जिसका पीएच दो है और सामने वाले को बोल रहा है, ये यहाँ पे पब्लिक ऑडियंस खड़ी है, बोलते हैं पब्लिक को आप अच्छा खासा बेस लाओ और इसके अंदर डालो, कोई तो भी बेस डालो, आप बेस डालो। बेस डालने से क्या होगा बच्चा, पीएच बढ़ना चाहिए, ऐसा एक्सप्लेनेशन है। यस, सही बात है, ये बेस डालने पर पीएच बढ़ना चाहिए। तो ये भाई साहब ने बेस डाला और फिर बाबू ने ऐसे जादू मंत्र किया। जादू मंत्र क्या किया उसने, वो छोटी सी आती ना बॉटल, कौन सा, बफर सोल्यूशन का, ऐसे उंगली में दबा के जो और दो बूंद गिरा दिया उसी के अंदर, दो बूंद उसने गिरा दिया। क्या गिरा दिया भाई उसने, बफर सोल्यूशन गिरा दिया। क्या गिरा दिया बच्चा, अंदर बफर सोल्यूशन गिरा दिया, बफर सोल्यूशन गिरा दिया। तो भाई होता क्या है कि पीएच जो था पहले दो था, बाबू ने बफर सोल्यूशन डाल दिया और उसके बाद ऑडियंस जो खड़ी थी वहां पे उन्होंने बहुत सारा बेस डाला अंदर, और बाद में जब इसका पीएच चेक किया गया सेकेंड टाइम तो पीएच अभी भी दो ही मिला। अरे बाप रे, पब्लिक हो गई भाई बाबू की दीवानी, वाह क्या जादू है, हाथ घुमाने से पीएच कंट्रोल हो जा रहा है। क्या इसके हाथों में बफर सोल्यूशन है क्या? क्या बोलती पब्लिक? मतलब सर बफर सोल्यूशन वो सोल्यूशन है जो पीएच में होने वाले ड्रास्टिक चेंज को रोक देता है। बहुत ध्यान से देखो जरा क्या बोल रहा हूं, पीएच में होने वाले ड्रास्टिक चेंज को क्या करेगा बच्चा, रोक देगा। मतलब buffer solution of any compound, ठीक है, is defined as, buffer solution is defined as a solution which resist मतलब रोकना, रेजिस्ट मतलब रोकना, रेजिस्ट मतलब रोकना, रेजिस्ट मतलब रोकना, ड्रास्टिक मतलब बहुत ज्यादा, चेंजेस तो मतलब बदलाव, मतलब कि पीएच बफर सोल्यूशन उसको बोलते हैं जो सोल्यूशन के ड्रास्टिक चेंज जो होता है पीएच में उसको रोक देता है। कब ड्रास्टिक चेंज कब होता है? जब हम जब हम small amount of strong acid या स्ट्रॉन्ग बेस मिलाते हैं या पानी मिलाते हैं तब पीएच बदलना चाहिए। लेकिन यहां पर यह बोला जा रहा है कि पीएच बदलेगा नहीं। यहां पर क्या बोल रहा है बच्चा, पीएच बदलेगा नहीं, यही बोल रहा है। फिर से सुनो क्या बोल रहा है, buffer solution is defined as the solution which resist drastic changes in pH. Buffer solution जो है वो सोल्यूशन है जो पीएच में होने वाले ड्रास्टिक चेंज को क्या करता है बच्चा, रोक देता है जब उसके अंदर आप स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग बेस या कोई पानी मिलाते हो। ये तीनों चीज मिलाने के बाद भी कोई बफर सोल्यूशन, कोई पीएच में फर्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब कि उस कंपाउंड में क्या मिलाया गया है, उस कंपाउंड में बफर सोल्यूशन मिला गया है। सर एप्लीकेशन क्या है, ये पॉइंटर्स बड़े खास हैं आपके लिए, पूरा आंसर नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, मैंने पूरा आपके लिए दिया हुआ है। जैसे पहला है बायोकेमिकल सिस्टम, सर ये क्या होता है? मतलब आपका बायोलॉजी के रूप में बोला जा रहा है कि यार एप्लीकेशन में जैसे कि हमारे पीएच का ब्लड होता है 7.36 से 7.42, इसको मेंटेन करने के लिए हम क्या करते हैं बच्चा, इस तरह से एक सॉल्ट और एसिड लेते हैं, ठीक है, हमारे बॉडी के अंदर होता है। तो अगर 0.2 का भी पीएच का डिफरेंस हुआ बॉडी में तो आदमी मर सकता है। इसका मतलब कि हमको सलाइन के थ्रू क्या होता है, ये बफर सोल्यूशन दिया जाता है बेसिकली। समझ में आया? तो ये पहला है आपका बायोकेमिकल सिस्टम के लिए, जहां पर आपको हमारे बॉडी का पीएच के बारे में बताना है और कौन सा केमिकल अपने बॉडी में हम लेते हैं पीएच को मेंटेन करने के लिए, वो बताना होगा। पॉइंट नंबर सेकंड में एग्रीकल्चर में, जहां पर हम एग्रीकल्चर में जो सॉल्ट होते हैं, ठीक है, उनके बारे में एनालिसिस करते हैं कि सॉइल जो होते हैं get buffered due to presence of salt such as carbonate, bicarbonate, phosphate और ये सब रहेंगे। तो इसका मतलब कि चॉइस ऑफ फर्टिलाइजर जो होगा वो डिपेंड करता है उस पर्टिकुलर पीएच ऑफ सॉइल के ऊपर कि पीएच कितना है सॉइल का, उसके हिसाब से मैं डिसाइड करूंगा कौन सा सॉल्ट या कौन सा फर्टिलाइजर लगेगा, क्या उस फर्टिलाइजर में क्या ज़्यादा होगा, ठीक है। तीसरा है इंडस्ट्री में यूज करते हैं, buffer plays an important role in paper industry, dye industry, ink and paint and drugs industry. और लास्ट है मेडिसिन के अंदर भी यूज किया जाता है। पेनिसिलिन जो होता है बच्चा, उसको स्टेबलाइज किया जाता है by addition of sodium citrate as buffer. Sodium citrate आपका बफर के रूप में काम करता है, जो पेनिसिलिन नामक मेडिसिन को स्टेबल बनाता है। नहीं तो मालूम पड़ा कि ये स्टेबल नहीं करेगा। यस, आया समझ में? ये अपने जहन में एकदम बढ़िया से बिठा लेना। कोई डाउट है बच्चा? When citric acid is added to milk of magnesia, जब साइट्रिक एसिड को हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में मिलाते हैं तो मैग्नीशियम साइट्रेट बनता है, जो कि अगेन एक बफर का काम करेगा। ये सब एमसीक्यू में भी पूछे गए हैं कई बार। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का फॉर्मूला क्या होता है? आधे बच्चे बेहोश, M G O H twice, इसको बोलते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। समझ में आया बच्चा? कोई डाउट है किसी को कहीं पर भी? अगला क्वेश्चन, ओ भाई ये क्या सीन है सर, क्वेश्चन नंबर 24, ये क्या आ गया? 3 मार्क के क्वेश्चन में कहर आ गया, ये तो कहर मच रहा है मतलब। न्यूमेरिकल्स, वाह, चेहरे पे चमक आ गई। एलिमेंट विद मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, एक एलिमेंट है जिसका मोलार मास बोल सकते हो, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मतलब मोलार मास। तो गिवन डेटा में जरा देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है। तो सर मोलार मास का मतलब है, मोलार मास का मतलब है, मैंने यहाँ पर कैपिटल एम ले लिया जो कि 27 ग्राम पर मोल दिया हुआ है, ठीक है। Cubic unit cell with edge length, edge length दिया है 405 पिकोमीटर, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये बन जाएगा पहले 405 इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेल्व मीटर ले लिया, ध्यान से देखना बच्चा। फिर मैं बोलूँगा 405 इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेल्व मीटर, वो 100 से मल्टीप्लाई किया तो सेंटीमीटर बन गया। फिर मैं बोलूँगा 405 इंटू टेन का पावर जो माइनस टेन आ रहा है, अगर मैं इसको, अगर मैं इसको 100 से मल्टीप्लाई 100 से डिवाइड कर दूं।
क्यों सर? रीजन बता रहा हूँ, रीजन बता रहा हूँ। डिवाइड करने पे ये भाई साहब बन जाएंगे 4.05 और ये बन जाएंगे टेन का पावर माइनस एट सेंटीमीटर, मतलब फाइनली ये वाला आंसर माना जाएगा सेंटीमीटर वाला। सर ऐसा क्यों किया आपने? बिकॉज डेंसिटी दिया है ना, देखो ना डेंसिटी कितना है 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर इसलिए लेना पड़ा। Nature of cubic unit cell बताओ, क्या पूछ रहा है बच्चा? नेचर ऑफ मतलब किस टाइप का ये क्यूबिक यूनिट सेल है, nature of cubic unit cell. कोई बताएगा ये कैसे निकालेंगे? सिंपल है यार, इसका मतलब आप एन का वैल्यू निकालो, खत्म, गेम ओवर। समझे क्या? एवोगैड्रो नंबर अपने को पता ही है, तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा? इधर देखो, डेंसिटी मालूम है, नाम अपॉन नाव, नाव नाव नाव। सर नाव कैसे आ गया? देखो यहां पर इसको बोलेंगे नाम अपॉन नाव व, व क्यों सर? क्योंकि बच्चा ये ए क्यूब क्या है सही मायने में वॉल्यूम है, इसीलिए लिया है नाव। और बाद में ये वॉल्यूम है तो वॉल्यूम का फॉर्मूला बता देने का, वॉल्यूम का फॉर्मूला है ए क्यूब, बट हम किसके तलाश में हैं? हम इस एन की तलाश में हैं, तो यहाँ पर बन जाएगा N equal to density into N A into A cube divide by capital M. जितना एन का वैल्यू आएगा उसके हिसाब से हम बताएंगे कौन सा यूनिट सेल आने वाला है। बोलो मजा आया? कोई दिक्कत है बच्चा? ऐसा लग रहा है वाह, तीन मार्क्स सर हमारे जेब में एकदम, बस थोड़ी सी मेहनत, थोड़ा सा हौसला और मार्क्स हमारे जेब में। तो सब्सटीट्यूट, या पहले ये बोल दो, सोल्यूशन ले लो। सॉल्यूशन क्या बोलेंगे sir? From formula n equal to rho A cube N A upon capital M, ये है 2.7, 2.7 ही था ना भाई, जरा चेक करो। यस सर। और नीचे ऊपर है 4.05 इंटू टेन का पावर माइनस एट, उसका आपको लेना है 3 टाइम्स। एन ए होता है 6.022 इंटू टेन का पावर 23 और नीचे होता है 27। देखो चार चौका सोलह चौका चौंसठ और उसका 0.5 है, तो ये चौंसठ से सड़सठ के आसपास आता है। ये आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ, zero point four point zero five sixty six to sixty seven के बीच में आता है। अगर जीरो, फोर पॉइंट जीरो एट होगा तो 68 बन जाता है, ठीक है। तो उसके आसपास आप सोचेंगे। तो ये हो गया 2.7, इसको रहने दो ऐसे ही, ये लगभग 67 के आसपास आ रहा है, टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर, इसको भी 6 ले लेते हैं, ज़्यादा फर्क नहीं आएगा, टेंशन मत लो। डिवाइड बाय 27 कर देते हैं। देखो ध्यान से देखते चलो, मजा आएगा आपको, टेंशन मत लेना।
इसको अगर मैं कट करूं, अगर मैं इसको कट करता हूं, समझो इसको, इसको कट कर सकते हैं ना, चलो पहले इसको, इसको सॉल्व कर लेते हैं। Two point seven into sixty seven या सिक्सटी सेवन इंटू, अच्छा एक बार जरा देख लेता हूँ यार, सिक्सटी सेवन है कि सिक्सटी फाइव है, तब लगभग उसके आसपास आएगा, थोड़ा सा कन्फ्यूजन ना होने पर इसलिए मैं सॉल्व भी कर लेता हूँ। मैं एक अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि उसके आसपास आना चाहिए। पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच चौका बीस, ईजी है कैलकुलेशन भी तो आप कर सकते हो। चार पच्चीस बीस, चार चौका सोलह, पच्चीस दो आठ एक, फिर यही कर दो इसमें बाद में चार, चार प्लस एक दो तीन चार, अच्छा वन पॉइंट एट टू आया, तो वन पॉइंट एट टू में चार सौ पाँच ले लो, पाँच दूनी दस, जीरो करेगा एक, पाँच पाँच अट्ठे चालीस, एक इकतालीस को एक करेगा चार, पाँच एकम पाँच चार नौ, ठीक है, जीरो जीरो जीरो, चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस को दो करेगा तीन, चार एकम चार तीन सात, अरे बाप रे ज़्यादा आ रहा है क्या भाई, चार अट्ठे बत्तीस, गलत तो नहीं कर रहा हूँ ना मैं, देखो एक बार, चार चौका सोलह चौका चौंसठ, तो जरा पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच चौका बीस, परफेक्ट, जीरो जीरो जीरो, ठीक है, चार पच्चे बीस, यहाँ पे कट नहीं किया मैंने तो इसलिए गलती आ रहा है, यहाँ पे कट नहीं किया बच्चा, तीन प्लेस पे डेसिमल है ना, रुको जरा, रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ बस और कुछ नहीं, नहीं तो आप ऐसे अंदाज़ा लगाएंगे तो भी आपको समझ में आएगा। ये देखो चार चौका सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ पैंसठ के आसपास ही आएगा बाय डिफॉल्ट, ठीक है। ये कट किया मैंने, यहाँ पर भी कट करना होता है। अब चार पच्चे बीस आएगा, चार पच्चे बीस, चार चौका सोलह, अच्छा अब ऐसा आएगा पच्चीस जीरो चार सोलह, एक दो तीन चार, अच्छा सोलह पॉइंट चार आ रहा है भाई, गड़बड़ हो गया था मुझसे, ठीक है। चार पच्चे बीस, जीरो करेगा दो, चार पाँच छः तीस, दो बत्तीस को दो करेगा तीन, पाँच पाँच तीन आठ, ये जीरो जीरो जीरो, फिर यहाँ पे कट कुट, चार चौका सोलह को छः, हासिल लगा एक, चार छः चौबीस, एक पच्चीस को पाँच करेगा दो, चार एकम चार दो छः, हाँ सिक्सटी फाइव आ रहा है, अच्छा सिक्सटी फाइव नहीं, आठ छः चौदह, सिक्सटी सिक्स आ रहा है बच्चा, मैंने सिक्सटी सेवन ले लिया था, ठीक है, ज़्यादा फर्क तो नहीं पड़ेगा, बट हमने एक अंदाज़ा लगा लिया, ठीक है। आप ये इतना याद ही करके रखो आप लगभग लगभग, क्योंकि ऐसे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। ये सिक्सटी सिक्स आ रहा है, ठीक है, टेंशन नहीं अपने को, और अच्छी बात है, तीन से कट जाएगा, काट ही देते चाहिए तो, तीन नवा सत्ताईस, तीन से कटा तो बाईस, सही बात है, थोड़ा काम आसान हो जाने दो हमारा। इसको भी कट कर दो, तीन दूनी छः, तीन तिरिक का नौ, तीन नवा सत्ताईस, जीरो पॉइंट नाइन, वाह क्या सीन है, जीरो पॉइंट नाइन आ गया, नीचे का पूरा गायब, into twenty two into two into ten का पावर माइनस वन, सबको समझा बहुत अच्छे से। जीरो पॉइंट नाइन इंटू बाईस दूनी चौवालीस, बाईस दूनी चौवालीस इंटू टेन का पावर माइनस वन। क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि ये फोर पॉइंट फोर हो चुका है इसकी वजह से, और ये जीरो पॉइंट नाइन है, तो सर ये पूरा सॉल्व करने पे कितना आ रहा है, ये पूरा सॉल्व करने पे अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये थोड़ा सा फोर से और कम हो जाएगा। कम क्यों होगा सर, क्योंकि फोर पॉइंट फोर है ना बच्चा, और इसको जीरो पॉइंट नाइन से मल्टीप्लाई करना है। चार नौ छत्तीस को छः करेगा तीन, चार नौ छत्तीस सैंतीस अड़तीस उनतालीस, दिख रहा है जीरो जीरो जीरो, मतलब ये आंसर आ गया थ्री पॉइंट नाइन सिक्स आ गया दो प्लेस पे डेसिमल के बाद। Three point nine six is equal to what, Three point nine six is equal to four, मतलब सर हमारा एन का वैल्यू फोर आ गया। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि यार ये न्यूमेरिकल में अब हर एक बच्चा अलग लेवल पे खेल रहा होगा इस समय। सर एन का वैल्यू फोर आया, इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये हो गया कि the nature of cubic cell is, the nature of, the nature of cubic cell is face centred cubic cell. ठीक है, ब्रैकेट में बता देने का एफ सी सी है भाई साहब। समझ में आया क्या? क्या बोलती पब्लिक, तीन तीन मार्क मिल रहे कि नहीं मिल रहे बोलो? सर क्वेश्चन नंबर इक्कीस, तीन रिएक्शन को एक्सप्लेनेशन करने के लिए जरूरी है कि एक्सप्लेनेशन को मार्क होता है बच्चा? अगर रिएक्शन एक एक मार्क का हो गया एक्सप्लेनेशन नहीं देना है। दो मार्क का राइट अ शॉर्ट नोट आ गया, एक्सप्लेनेशन देना होता है। अगर रिएक्शन आपको डायरेक्ट पूछा जा रहा है और उस रिएक्शन की वैल्यू एक है तब उसका थियरी नहीं लिखना है। सर अगर कोई रिएक्शन बड़ा है और उसके बाद उसका मार्क्स भी दो दिया हुआ है, एक मार्क का नहीं है दो मार्क का है, तो उसकी थियरी बतानी पड़ेगी। समझ में आया? कोई डाउट? अगला क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। On the basis of valence bond theory, on the basis of valence bond theory explain nature of bonding in N I C L four two minus complex. तीन मार्क का क्वेश्चन है जी हाँ। कैसे सॉल्व करेंगे? बहुत इजी है। एन आई सी एल फोर में सी एल हाई स्पिन है, पहली बात जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं। और सॉल्व कैसे करेंगे सर? तीन तीन मार्क का क्वेश्चन है, बहुत ईजी है बच्चा, मैं बोल रहा हूं ना। पहले आप बताएंगे atomic number, the atomic number of nickel is twenty eight. सबको समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं मैं? एटॉमिक नंबर कितना है बच्चा? सर क्रैश कोर्स कब आने वाला है? बहुत जल्दी बच्चा। क्रैश कोर्स, क्रैश कोर्स अगर मैं बात करूंगा तो आप क्रैश कोर्स आपको हम फ्री देंगे बच्चा, ठीक है। क्रैश कोर्स का टेंशन लो ही मत, क्रैश कोर्स तो आपको फ्री मिलने वाला है। आपको रिकॉर्डेड बैच के ऊपर हम क्रैश कोर्स फ्री कर देंगे, ठीक है। तो हमारी रिकॉर्डेड बैच आने वाली है टॉपर की, और उसके ऊपर crash course by default free हो जाएगा, ठीक है। चलो ध्यान से देखो जरा, एटॉमिक नंबर ऑफ निकल जो है ट्वेंटी एट है सर, तो क्या करना है फिर इसका? अब इसका हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल लेते हैं, इजी हो जाएगा हमारे लिए। द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, बोलो, द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज, पेज को जरा हम अच्छे से यूटिलाइज करेंगे बढ़िया तरीके से। द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज, बोलो निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? डी ब्लॉक में पढ़ा था अट्ठाईस नंबर का, three D eight four S two. अब उस फॉर्मूले को जरा देखते हैं और उसके बेसिस पे क्या निकालेंगे, ऑक्सीडेशन निकालेंगे। The oxidation number The oxidation number of nickel in NiCl4 2 minus. बोलो इसमें निकल का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा? तो sir NiCl4 अगर मैंने ऐसा ले लिया टू माइनस के रूप में तो Ni का वैल्यू पता नहीं, ये माइनस फोर बन जाएगा माइनस टू, Cl का माइनस वन होता है, minus one into four minus four equal to minus two plus four, answer बन जाएगा nickel equal to plus two. ओ मेरे भाई वापस से समझा रहा हूँ, डरना नहीं, तीन मार्क का क्वेश्चन है, मजा आएगा आपको, एकदम अलग लेवल का सुकून दूंगा, गारंटी ले लो आप। एटॉमिक नंबर ऑफ निकल 28 है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपने सॉल्व किया, परफेक्ट। ऑक्सीडेशन नंबर हम निकाल रहे हैं निकल का, जिसका आगे आंसर प्लस टू। अब प्लस टू के साथ क्या होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वो बताना पड़ेगा, प्लस टू के साथ क्या होगा वो बताना पड़ेगा। समझ में आया? यस, कोई दिक्कत है बच्चा, कोई डाउट है? पक्का? तो क्या लिखेंगे यहां पर? The electronic configuration, the electronic configuration of Ni2+ is, two plus का मतलब हो गया कि जो Ni2+ है बच्चा, यहां से दो इलेक्ट्रॉन निकल गया, तो क्या बचेगा? सिर्फ आर्गन बचा और थ्री डी एट बचा। क्या ये बात एकदम दिमाग की नसों में उतर रहा है? हर एक बच्चे को लग रहा है वाह क्या बात है भाई, मजा आ गया सर देख के, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। क्या बोलती पब्लिक? सर अब जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपने लिखा है क्या उसको मैं बॉक्स डायग्राम के रूप में लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। The electronic configuration is represented, the electronic configuration is represented in box diagram as, in box diagram, represented in box diagram as, दिखा दो बच्चा कैसे दिखाते हैं। तो बॉक्स डायग्राम तो ए आर को नहीं लिखना है हमको, थ्री डी को लिखना है सिर्फ। एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन, दो तीन चार पाँच, ये समझ में आया? आप क्या करेंगे बच्चा, जगह कम पड़ रही, जरा मैं थोड़ा सा जगह जरा नीचे बना लूँ, चलेगा? तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच, ये थ्री डी है। अच्छा अगर थ्री डी मेरे पास हो तो आगे क्या आता है? थ्री डी के बाद आता है फोर एस और फोर पी आएगा, जो कि ब्लैंक होंगे। पहली बात ये ब्लैंक है, डरना नहीं। सर ये लोग कहाँ से आ गए? ये ऑर्बिटल नेक्स्ट वाले होते हैं। डी में कितने लोग हैं? आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। यहां तक समझ में आया बच्चा? क्या कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है? अब मुझे बताओ नंबर ऑफ लिजेंड कितने हैं? सर नंबर ऑफ लिजेंड चार हैं। अगर नंबर ऑफ लिजेंड चार हैं तो इधर मुझे चार घर खाली चाहिए, लेकिन सर इनको आगे शिफ्ट कराओ ना थ्री डी वाले को, आप वो क्यों नहीं करा रहे हो? नहीं कराएंगे, नहीं कराएंगे, बोलो नहीं कराएंगे। क्यों सर, क्यों नहीं कराओगे? अरे क्योंकि Cl मेरा हाई स्पिन है। समझ में आया बच्चा? Cl क्या है? हाई स्पिन वाला बंदा है। अच्छा Cl हाई स्पिन है तो मतलब ये पीछे नहीं शिफ्ट होगा, मतलब कि भाई ये बंदा बोलता है मेरे को नया घर लेकर आओ, मैं आपके पुराने घर में नहीं रहूंगा। फिर याद है कि नहीं बताया था क्लास में कि भाई पुराने घर में बंदा नहीं रहता है। सर कहाँ रहता है? ये नया नया घर चाहिए इसको, मतलब ये जो नया घर दिख रहा है ना इसमें रहने वाला है। सर इसमें तो पहले से ही चार लोग हैं, एक दो तीन चार। अरे यही तो बोल रहा हूं मैं, यही तो बोल रहा हूं कि उन चारों को यूज करेगा। बोलो कौन सा हाइब्रिडेशन होने वाला है? sp3 होगा। ज्योमेट्री क्या होगा? टेट्राहेड्रल होगा। पूछा क्या है? यही तो पूछा है कि नेचर ऑफ बॉन्डिंग बताओ, खत्म। चलो आगे जरा देखते हैं क्या लिखेंगे इसके थियरी इंफॉर्मेशन में। The number of ligand present, number of ligand कितना है बच्चा? The number of ligand is 4, therefore number of ligand is 4, therefore, therefore 4 vacant orbital is required, 4 vacant orbital is required to make a complex compound. सही बात है, to make a complex compound. आगे स्पेसिफाई कर दो, since Cl is a high spin ligand, Cl minus या Cl बोलेंगे तो भी चलेगा, Cl is a high spin ligand, since Cl is a high spin ligand, hence it cannot, hence it cannot, देख लो यहां पर, hence it uses S 3s orbital, hence it uses 3s orbital and 3s नहीं 4s है ना, my fault, hence it uses 4s orbital and 4p orbital. आया समझ में? To make a complex compound. बोलो ये बात समझ में आई? अब आगे आप क्या करोगे बच्चा? अब आगे आप दिखाओगे, क्या दिखाओगे? बॉक्स। फिर से ये बॉक्स दिखाने का सिलसिला चालू, एक दो तीन चार पाँच, इसको तो छोड़ दो, ये थ्री एस, ये एक दो तीन, ये क्या है मेरा थ्री डी, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये इस तरह से था। अब यहां पर क्या होगा बच्चा? क्लोरीन के दो इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन के दो इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन के दो इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन का दो इलेक्ट्रॉन, और ये हमारे पास है फोर एस और फोर पी, और ये आपस में ऐसे मर्ज हो जाएंगे और आंसर बन जाएगा S P three hybrid orbital.
बोलो ये बात समझ में आई क्या? हर एक बच्चा एकदम अच्छे से समझ पा रहा है, कोई डाउट है? सर इसकी ज्योमेट्री क्या होगी? बिल्कुल यही बताना है लास्ट पॉइंट में। The geometry, the geometry of the complex compound is, the geometry of the complex compound is क्या हो गया बच्चा? टेट्राहेड्रल। क्या हो गया? Tetrahedral geometry. क्यों सर? बिकॉज sp3 आ गया बच्चा। अगर sp3 आएगा, अगर sp3 आएगा तो टेट्राहेड्रल होता है, मतलब geometry of the complex becomes tetrahedral. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, and it contains unpaired electron. आप देखो यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसके पास, it contains unpaired electrons and it contains unpaired electrons, hence it is paramagnetic in nature, hence it is paramagnetic in nature. बोलो तीन तीन मार्क्स समझ में आया कैसे मिलेंगे? अगर आपको लग रहा है कि सर सिर्फ ये दो डायग्राम बनाऊंगा बॉक्स वाला तो मिलेगा क्या? तीन मार्क नहीं, तीन मार्क तब मिलता है जब आप पूरा आंसर एकदम point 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 पे ले चलते हो। आया समझ में? क्या बोल रहा हूं समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत है किसी को भी कहीं पर भी? बोला ऐसा लग रहा है भाई वसूल है एकदम। freelecture में तो भाई अलग लेवल पे कंटेंट चल रहा है। यूट्यूब के ऊपर पूरा board paper सॉल्व हो रहा है। ऑल अबाउट chemistry चैनल के ऊपर जुलाई 2023 का पूरा पेपर आने वाला है। बस कितने क्वेश्चन दूर है हम लोग? छह क्वेश्चन और दूर, और पूरा पेपर जो है कि सॉल्व हो जाएगा आपके लिए, पूरा पेपर, कंप्लीट board paper. सोचो कोई नहीं करवाता है, और करवाएंगे भी तो आंसर पहले से लिखे रहेंगे, छापेंगे, अरे ले लो, ले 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 ले। यहां पर ऐसा नहीं भाई, पूरा पेपर आपको live करवा के दे रहा हूं, आपके सामने पेपर हो रहा है, आपके सामने कंसेप्ट लिखे जा रहे हैं, आपके सामने कंसेप्ट समझाए जा रहे हैं। क्या बोल रहा है? एटॉमिक नंबर निकल का 28 है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसा होता है, ऑक्सीडेशन निकाला इस तरह से, दो इलेक्ट्रॉन चला गया तो नया इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन ये बन जाएगा। इसका हमने बॉक्स डायग्राम बनाया, बॉक्स बनाने के बाद मुझे ये रियलाइज हो रहा है कि भाई इसमें तो फोर लिजेंड है और सीएल हाई स्पिन है तो ये शिफ्ट नहीं करेगा। इसका मतलब कि सीएल को चाहिए एक फोर एस और तीन फोर पी का ऑर्बिटल चाहिए, जिसकी वजह से बनता है एसपी थ्री जो आपके सामने दिखाई दे रहा है। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत बच्चा? मजा आ रहा है, ऐसा लग रहा है वाह क्या कंसेप्ट है यार, कंसेप्ट है, लेकिन बच्चा आप लोग यार लाइक नहीं कर रहे हो, वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हो, और बहुत सारे बच्चे तो बस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हैं। सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बहुत खास चैनल है। बोर्ड एग्जाम के बाद जो एंट्रेंस आएगी वहां तक आपका साथ रहेगा, शिफ्ट एनालिसिस तक आपका साथ रहने वाला है, इंजीनियरिंग तक आपका साथ रहने वाला है, याद रखना इस बात को। तो ये बहुत खास होने वाला है आपके लिए ये चैनल। तो सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है मैक्सिमम इस चैनल को शेयर करो। यस, ये आपका चैनल है और ये हमारी आर्मी है, डबल एसी आर्मी। क्या बोलती है public? Yes, all about chemistry की आर्मी। दिखा दो अपना पावर। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट, मजा आने वाला है। और धमाका, और धमाका लेते हैं जरा, और धमाका लेते हैं। रेडी? Yes sir.
अगला क्वेश्चन आपके लिए देख लो, यहां पर कन्वर्ट रिएक्शन आ गया, जी हाँ। अगला क्वेश्चन है आपके लिए जो रिएक्शन के रूप में आ गया। क्या बोल रहे हो सर, इतना जल्दी रिएक्शन आ गया? और सर ये क्वेश्चन तो कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है, तीन मार्क का क्वेश्चन है और मजा बहुत आने वाला है इसमें। यस और नो, यस और no, four S four four D in first diagram, four zero four D zero, क्या बोल रहे हैं भाई, गड़बड़ हुआ क्या? नहीं, फोर डी नहीं आएगा। अरे बच्चा फोर डी क्यों नहीं आएगा सर? फोर डी आएगा ही नहीं, बिकॉज थ्री डी जो है ना बच्चा, ये आपका, थ्री डी के बाद फोर एस आता है, फोर डी डायरेक्ट नहीं आता है। देखो फोर एस फोर पी तब फोर डी आएगा, और फोर डी कब आता? जब यहां पर छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब छह ऑर्बिटल होता, तब हम ऐसे डी बनाते हैं आगे, और तब इसके अंदर भी बोलते हैं कि हाँ दो इलेक्ट्रॉन यहां पर भी आ जाएंगे, दो बॉक्स यहां पर यूज होगा। बट यहां पर ऐसी जरूरत ही नहीं, क्योंकि चार ही तो इलेक्ट्रॉन थे, चार ही तो लोग थे हमारे पास। क्लियर है एकदम? यस यस यस, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। Are you ready, are you ready, are you ready? चलिए आपको दिखाता हूं अगला कंसेप्ट, फिर आप बोलेंगे yes I am ready. Acetic acid to acetamide, sir क्या है ये? सिंपल रिएक्शन है यार, एकदम सिंपल रिएक्शन है। एसिटिक एसिड को एसिटामाइड बोला है बनाने के लिए। देखो क्या करेंगे, क्या करेंगे बच्चा, नंबर ए बोला है acetic acid to acetamide. Aldehyde ketone का क्वेश्चन है, तीन तीन मार्क वाला, बहुत इजी लग रहा है। अगर मैं बोलूँ कि यार मेरे पास C H three C double bond O O H है और इसमें आप एक काम करो अमोनिया मिला दो, क्लास में बताया था, यस सर, ये एच यहाँ जाएगा, इसको बन जाएगा अमोनियम एसीटेट। याद करो थोड़ा सा, थोड़ा सा याद करो, जरा जोर डालो अपने दिमाग पर। हाँ सर याद आया, आपने बोला था अमोनियम एसीटेट बनेगा, और जैसे ही अमोनियम एसीटेट बनता था मैं आपको बोलता था कि भाई इस कंपोनेंट को हीटिंग इफेक्ट में डालो। जैसे आप इसको हीट करेंगे, ओ हो हो हो, यहाँ से एच टू, यहाँ से ओ, टाटा बाय बाय, आपके सामने आंसर चमक रहा है। सर आंसर क्या बन गया, आप बताओ क्या बन गया? सर ये तो एसिटामाइड बन गया। बिल्कुल सही जवाब। पहला क्वेश्चन डन डन डन। बोलो कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट, कोई ऐसा है जो किसी भी एंगल से लग रहा है कि सर ये मेरे साथ गलत हुआ है, मेरे को नहीं समझ रहा कैसे हो रहा है। देख बच्चा, ये H जो है ना इसके पास जाएगा क्योंकि ये बेस है, बेस हमेशा क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन खींच, H प्लस को खींचते हैं, ये बन जाएगा अमोनियम एन एच थ्री से बन जाएगा N H four, N H four plus O minus, दोनों पास में चिपक जाएंगे, बन जाएगा एक सॉल्ट। सॉल्ट को आगे हीट करेंगे, अनस्टेबल है ना प्लस माइनस की वजह से, तो आगे हीट करेंगे बन जाएगा आपका प्रॉपर पानी निकल के प्रॉपर कंपोनेंट। समझ में आया? अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला है acetyl chloride to acetic anhydride, joke of the day. क्या है बच्चा ये? Joke of the day, what you are talking about? Number B देखो तो सही।
Acetyl chloride to acetic anhydride. देखो तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, आप कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हो। जैसे कि ये एसिटाइल क्लोराइड है बच्चा, ठीक है, और ये है sodium salt of acetic acid. थोड़ा सा दिमाग चलाओ तो आपको लगेगा अरे सर एकदम सही बोल रहे हो, मैंने थोड़ा उल्टा करके लिखा है। सबको समझ में आ रहा है? देखो इसको ऐसे लिखते हैं, ये रियल में ना इसको हम ऐसे लिखते हैं, आपने भी कई बार देखा होगा, बट पर्पजली मैं ऐसा उल्टा करके लिख रहा हूँ। क्यों सर ये ऐसा क्यों कर रहे हो? ऐसा काई को करने का। इधर देख बच्चा, वो मेरे भाई एसिटाइल क्लोराइड से बोला, एक बच्चा बोला सर एसिटिक एसिड मिला दो, गड़बड़ नहीं करना। एसिटिक एसिड में जब हम एसिटिक एसिड मिलाएंगे, फिर से सुनो जरा, एसिटिक एसिड में जब हम एसिटिक एसिड मिलाते हैं तब बनता है acetic anhydride by using P two O five phosphorus pentaoxide. पर यहां पर एसिटाइल क्लोराइड से बोला है तो सोडियम सॉल्ट मिलाने से आपका काम बन सकता है, बिकॉज NaCl बाहर जाएगा। सर ये रिएक्शन आपने कराया था, मैं आपको बताता हूं। ये रिएक्शन देखो इस तरह से बताया गया था आपको, मैं आपको याद दिलाता हूं थोड़ा सा। अल्टरनेटिव मेथड आपने किया होगा, ये रिएक्शन ना आपको इस तरह से समझाया गया था कि अगर हम इसके अंदर SOCl2 डाल दें तो ये एसाइल क्लोराइड बन जाएगा। थोड़ा सा याद दिलाओ अपने आप को। और यहाँ पे अगर हम NaOH डाल दें ये सोडियम सॉल्ट बन जाएगा। अब आपको याद आ रहा होगा। और जब हम इन दोनों को मिलाएंगे तब हमारा कंपाउंड बन जाएगा। यस, मतलब सर यहां से ये बाहर चला जाएगा। तो मंडली क्या बोलती पब्लिक, अरे सर अब पूरा समझ में आ गया। ये यहां पर ना आधे से क्वेश्चन पूछा है आपको, पूरे से नहीं पूछा है, आधे से पूछा है। समझ में आया बच्चा? निखिल, निखिल समझ में आया क्या? SOCl2 then acetyl chloride, तब हम NH3 मिलाएंगे। भाई इतना आगे क्यों जा रहा है बच्चा, इतना आगे क्यों जा रहा है? अब समझ में आया? अब ऐसा लग रहा है सर वाह मानना पड़ेगा, ऑर्गेनिक तो इतना ईजी होता है यार, मतलब मजा ही आ रहा है ऑर्गेनिक में। यहां से NaCl बाहर, नाम आ गया एसिड एनहाइड्राइड। लेकिन सर हमको बोला क्या है पहले वो देखो, बोला क्या है हमको? एसिटाइल बोला है, मतलब हमको ये जनरल पार्ट्स में इंटरेस्ट नहीं है बच्चा, हमको जनरल पार्ट की जगह पे CH3 में इंटरेस्ट रहेगा। समझ में आ रहा है सबको? CH3 में इंटरेस्ट रहेगा क्योंकि वहां पर पूछा है एसिटाइल के रूप में। नाम लिखने का यहां पर एसिटाइल क्लोराइड दिखाई दे रहा है, यस सर। और इधर क्या बन गया आपके लिए, इसको बोलते हैं सोडियम एसीटेट। टेंशन नहीं लेने का, क्या बोलते हैं? सोडियम एसीटेट। इधर CH3 लेने का, इसका नाम है सोडियम एसीटेट। उल्टा करके लिखा है मैंने तुम्हारे लिए। जब ये बाहर जाएगा तब तुम्हारा प्यारा सा आंसर बन जाएगा जिसकी तुम्हें तलाश है।
ठीक है, ये कहां से आया ये मैंने आपके लिखा है, फॉर रेफरेंस लिख देता हूं यहां पर, ठीक है। ये एग्जाम में लिखना है क्या? नहीं, ये रेफरेंस के लिए बता रहा हूं ताकि आप जब नोट्स ओपन करो तो आपको लगे कि यार अचानक से तुम बेहोश हो रहे हो मालूम पड़ा, ठीक है। ऐसा रिएक्शन देखा तुम पानी में गिर रहे हो, बेहोश हो रहे हो, चक्कर आ रहा है सर, तब तक इतने में तुम्हारी अगला स्लाइड खुल गया, ओ रिलैक्स मिल गया, रिलैक्स मिल गया सर। कैसे रिलैक्स मिला? क्योंकि आपने एक्चुअल रिएक्शन देख लिया कि जहां से होता है ये। अगला क्वेश्चन जरा देखो, sodium acetate to methane, joke of the day again. Sodium acetate to methane बोला है, नंबर सी वाला रिएक्शन इजी लग रहा है यार, बहुत ज्यादा इजी है, तो कॉमेडी कॉमेडी रिएक्शन पूछा है। सोडियम एसीटेट टू मीथेन कैसे करेंगे? सोडियम एसीटेट बोला है तो सी एच थ्री लेने का, C double bond O O N A, इसको बोलते हैं सोडियम एसीटेट। क्या मिलाने का बच्चा इसके अंदर? N A O H in presence of calcium oxide, आगे हीट करने का। इस प्रोसेस को बोलते हैं डी कार्बोक्सिलेशन। क्या बोलते हैं बच्चा? डी कार्बोक्सिलेशन। कुछ याद आया? बहुत कुछ याद आया, आंखें खुल गई सर हमारी। क्या हो गया आंसर में? आंसर में बन जाएगा सी एच थ्री से बन जाएगा सी एच फोर, ये भाई साहब बाहर, और आंसर बन गया मीथेन। आंसर बन गया मीथेन। बोलो मजा आ गया? यस और नो? अगला क्वेश्चन चमचमाता हुआ सेक्शन नंबर सी यहां पर हो चुका है ऑफिशियली खत्म। वाह क्या बात है, क्या बात है। एक बार यार जबरदस्त तरीके से ना पहले लाइक कर दो वीडियो को। यस, अपने दोस्तों मित्रों यारों को अगर आपने शेयर नहीं किया होगा किसी भी एंगल से, आपको लग रहा है अरे यार एक ग्रुप में तो मैंने डाला ही नहीं, भेज दो वहां पर भी। कॉलेज के ग्रुप में पेपर सॉल्व हो रहा है यार, पूरा कंप्लीट पेपर सॉल्व करवा रहा हूं। सेक्शन नंबर डी पर आ गया हूं, देख लो आप, सेक्शन नंबर डी पर आ गया हूं। बहुत धमाल चल रहा है एकदम, कंसेप्ट के साथ खेलने वाला कंसेप्ट है पूरा। एक भी ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं जहां पर तुम्हें लगेगा यार छूट रहा है कुछ, कुछ भी ऐसा नहीं होगा, सब कुछ एकदम well prepared, well planned. Yes और नो? तो जल्दी से अपने दोस्तों मित्रों यारों को शेयर करो जितना जल्दी हो सके। Every one, every one, every one, जल्दी, इंतजार कर रहा हूं यार मैं आपका, तुम समझ नहीं रहे हो क्या? जल्दी से करो। चलिए डी सेक्शन की शुरुआत की जाए। Are you ready for section number D? पहले वो बता दो, are you ready for section number D?
यस, ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। अटेम्प्ट एनी थ्री है, लेकिन हम पूरा कराएंगे तो सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस पूरा होने वाला है। अटेम्प्ट एनी थ्री, केवल तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में करने होंगे, जिसमें से पहला क्वेश्चन आपको लग रहा है सर ये चार मार्क बड़े इजी लग रहे हैं मेरे को, क्यों? अरे सर सॉलिड स्टेट का क्या पूछा है, आइसोमॉर्फिज्म, एक मार्क इसके ऊपर, राइट आरएनएस इक्वेशन एक मार्क इसके ऊपर, फिर आपको आरएनएस इक्वेशन के बेस पे डिटरमाइन करना है के वन के टू होता है ना आपका log K one upon K two वाला फॉर्मूला याद है कि नहीं, टी वन टी टू वाला फॉर्मूला, बस उसी को करना है यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से हो जाएगा। पहले हम डिफाइन आइसोमॉर्फिज्म करेंगे। किसी को मालूम है सर कुछ कुछ याद आ रहा है, isomorphism is kind of allotropy आपने पढ़ाया था, लेकिन वो सब्सटेंस के लिए होता है। बिल्कुल सही जवाब। अगर एलिमेंट के लिए होगा तो उसको हम बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे, जल्दी बोलो, मतलब एग्जैक्टली एलोट्रॉपी नहीं बोलेंगे, जैसे पॉलीमॉर्फिज्म जो होता है वो एलोट्रॉपी जैसा होता है सब्सटेंस के लिए। यहां पर एक ही कंपाउंड के दो ऐसे सेम तरीके स्ट्रक्चर बनेंगे। आइसो मतलब सेम, मॉर्फोलॉजी मतलब स्ट्रक्चर, आइसो मतलब सेम, मॉर्फोलॉजी मतलब स्ट्रक्चर, सेम स्ट्रक्चर, जैसे कि N A N O three, C A C O three, तो उनका जो एटम रहेगा, रेशियो रहेगा, वो कहीं ना कहीं सेम आने वाला है। तो यही आपका प्यारा सा डेफिनेशन होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से। यस, पहला है आइसोमॉर्फिज्म, डेफिनेशन में आपको लिखना पड़ेगा, एक मार्क का आंसर होगा। वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करेंगे, कंप्लीट डेफिनेशन, मतलब आइसोमॉर्फिज्म, आइसोमेरिज्म लिख रहा हूं मैं, आइसोमॉर्फिज्म, मॉर्फिज्म दिखाई दे रहा है? यस सर, क्या है बोलो, आइसोमॉर्फिज्म कैसे डिफाइन करेंगे? Two or more substances, two or more substances having same crystal structure, यार same crystal structure are called isomorphism. अब एक मार्क का क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा सा बोलते हैं ना कष्ट करके एग्जाम्पल दिखा देना, क्योंकि क्या होता है मालूम है कि एग्जामिनर की नज़र रहती है कि भाई कहाँ पर तुमको उड़ाया जाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम यहीं पर उड़ जाओ। एग्जाम्पल में N A F and M G O, कोई एक एग्जाम्पल चलेगा, having atomic ratio, having atomic ratio as One is to one. एक एग्जाम्पल बहुत है, आपको डिमांड नहीं करा कि दो एग्जाम्पल बताओ, आप एक एग्जाम्पल दिखा दो। तो दो या दो से ज़्यादा अगर सब्सटेंस होंगे जिसके पास सेम क्रिस्टल स्ट्रक्चर रहेगा तो हम उसको बोलेंगे भाई आइसोमॉर्फोज, आइसो, आइसोमॉर्फिज्म दिखा रहा है, और साथ में बोल रहा है कि भाई एक एग्जांपल दे दो, आप एन एन ए टू वाला दे सकते हो जो बुक में पढ़ा होगा, या फिर सी एस ओ थ्री के साथ में रिलेट कर दो, या एन ए एफ और एम जी ओ तो बढ़िया एग्जाम्पल होते हैं, छोटे एग्जाम्पल प्यारे से एग्जाम्पल होते हैं। अगला क्वेश्चन है आर एन एस का इक्वेशन लिखो, मात्र इक्वेशन पे एक मार्क मिलेगा। स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको क्या लिखना है बच्चा, इक्वेशन लिखना है। आर एन एस इक्वेशन इज क्या होता है मालूम है, के इक्वल टू, पढ़ा होगा आप लोगों ने, the Arrhenius equation is given as, the Arrhenius equation is given as, क्या है बच्चा आर्हेनियस इक्वेशन, तो हम बोलेंगे K equal to A into E का power minus E A upon R T. कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कुछ और पूछा है क्या? नहीं सर, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जितना जानकारी उतना बता सकते हैं। यस सर। के क्या है, where K equal to, K equal to क्या है बोलो, के इक्वल टू क्या है, रेट कांस्टेंट बोलते हैं, रेट कांस्टेंट। ई ए को क्या बोलेंगे, एक्टिवेशन एनर्जी बोलेंगे, ठीक है। एग्जाम में ये दिखाना होगा, यस जरूरी है, क्योंकि आप वो इंप्रेशन सेट कर रहे हो एग्जामिनर के माइंड के ऊपर। आर क्या है, गैस कांस्टेंट। टी क्या है, टेम्परेचर है सर। ए क्या है, पढ़ा है आप लोगों ने प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर, नाम सुना है कि नहीं सुना है कहीं पर? यस, नहीं सुना है तो सुन लो, प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर, क्योंकि कांस्टेंट के रूप में ही काम करता है। ये हो गया आपका प्यारा सा इंफॉर्मेशन, एक मार्क इसके ऊपर मिल जाएंगे। अब पूछा है कि इसका <coughs> आपको पीछे जरा देखो क्या पूछा है, बोला है राइट एन एक्सप्रेशन या derive an expression to determine activation energy. Activation energy के लिए आपको क्या करना है बच्चा, डेरिवेशन निकालना है। तो पहले आपको बता दूं कि इसका हम लॉग के रूप में कन्वर्जन करते थे, अगर आपको याद होगा थोड़ा बहुत, तो थोड़ा बहुत भी याद होगा तो आपको मालूम है कि हाँ सर इसका हम एक कन्वर्जन करते थे। आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा कैसे करते थे कन्वर्जन, क्योंकि हम डायरेक्टली यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं, बट अगर जिनको नहीं आएगा तो उनके लिए तकलीफ हो जाएगी, क्योंकि मैं यहाँ पे सिखा रहा हूँ और सिखाते समय अगर आपको नहीं आएगा तो यार मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तो पहले मैं थोड़ा सा आपको समझा दूँ कि ये कहाँ से बनता है। देखो इसमें ना हम क्या करेंगे बच्चा, ये इस समय एक्सपोनेंशियल के रूप में है, इसको हटाने का एक ही चारा होता है और वो चारा होता है कि आप इसमें लॉग ले लो। क्या ले लो, लॉग। तो हम इसमें नेचुरल लॉग लेते हैं। ये भाई साहब हमारा एल एन के बन जाता है और ये भाई साहब क्या बन जाएंगे, एल एन ए बन जाएंगे, और ये भाई साहब पूरा एक्सपोनेंशियल गायब हो जाता है और ये माइनस के रूप में आ जाता है। किस रूप में आता है बच्चा, माइनस के रूप में आ जाएगा। तो ये माइनस E A upon R T बन जाते हैं, E A upon R T इस तरह से बाहर आ जाते हैं। बोले ये बात समझ में आई, कोई दिक्कत है, कोई डाउट है? देख लो सब लोग क्या किया मैंने, यहाँ पर लॉग एल एन लिया, ए आएगा, इंटू मतलब होता है प्लस, लेकिन प्लस तो का कोई काम नहीं क्योंकि ये माइनस आ जाएगा, ये वाला पार्ट आगे आ जाता है लॉग अप्लाई करने पे, पावर लॉग का क्या होता है बच्चा, नीचे आ जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसको एल एन को ना नॉर्मल लॉग के रूप में कन्वर्ट करेंगे, तो L N equal to two point three zero three log to the base ten, हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करते हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से हमारा ये two point three zero three K हो जाता है, ये भी हो जाएगा two point three zero three log A हो जाता है, ध्यान देना, और ये minus E A upon R T, sorry minus E A upon R T वैसे का वैसे रहता है। कोई डाउट है? इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि माइनस को पहले ले लो, तो हमारा आंसर ऐसा भी आ सकता है two point three zero three log to the base ten K equal to minus E A upon R T, ध्यान देना बच्चा, plus log to the base ten, sorry two point three zero three log A. देखो पहले ये इक्वेशन को जरा अच्छे से समझो, ये इक्वेशन को बहुत अच्छे से समझो। रीजन क्योंकि जब तक आपको ये इक्वेशन नहीं आएगा दिक्कतें आपके लिए बनी रहेंगी। ये इक्वेशन बोलो या ये इक्वेशन, दोनों एक ही चीज है। बोलो ये चीज समझ में आया सबको? ये दिखाना है क्या मुझे? नहीं दिखाना नहीं है, ये दिखाना नहीं होता है बच्चा, ये दिखाना नहीं होता, आपको डायरेक्टली बोलना होता है कि हमको पता है, वी नो दैट, वो चीज हम जानते हैं, आपको डायरेक्टली बोलना होगा वी नो दैट। तो यहां से डेरिवेशन स्टार्ट कर रहा हूं मैं, यहां से डेरिवेशन हमारा स्टार्ट हो रहा है, बहुत ध्यान से देखना। वी नो दैट, या ऐसे दिखा दो, the relation between rate constant and activation energy is given as, and activation energy is given as, बोलो तो ये मिल जाएगा आपके लिए। अच्छा इसमें भी ना थोड़ा सा और जरा आगे मैं लेके चलता हूँ। अगर मैं इसको 2.303 से अगर मैं डिवाइड कर दूँ सबको, अगर मैं क्या करूँ बच्चा, इसको 2.303 से डिवाइड किया, इसको भी 2.303 से डिवाइड कर दिया समझो, इसको भी 2.303 से डिवाइड किया, तो यहाँ पर फाइनली आंसर देखो ये बन जाता है कि log to the base ten K log A minus E A upon ये 2.303 ऐसा आ जाएगा। तो सही मायने में हम इसको यूज करते हैं, यही हमारा रिलेशन है जो मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ। Given as log to the base ten K, क्योंकि 2.303 कट गया, equal to log to the base ten A minus E A upon 2.303 R T. क्या ये कंसेप्ट समझ में आया? बहुत से लोग को डाउट है कि सर क्या हमको ये भी दिखाना है? नहीं, ये नहीं दिखाना, ये मैंने आपके लिए बताया कि कहां से आया होगा। 90% बच्चों को ये नहीं समझता है कहां से आया है, बेहोश रहते हैं। याद रखो, फिर से रिपीट कर रहा हूं, एल एन के क्यों लिया, यहां से लिया मैंने, इसके अंदर लॉग लगा दिया, लॉग लगाएंगे, ये लॉग ए ये आपका बाहर आ जाएगा, जैसे ए का पावर ए का पावर बी है तो लॉग में बी आगे आ जाता है, वैसे ही यहाँ पर भी सेम होगा, ई तो आपका लॉग ई खत्म हो जाएगा और ये आगे आ जाएगा। अब इसमें एल एन की जगह पे टू पॉइंट थ्री जीरो का और सबको टू पॉइंट थ्री जीरो से डिवाइड किया तो ये आंसर आ गया। अब हम लेंगे दो टेम्परेचर के लिए, for two different temperature T one and T two, for two different temperature, for two different temperatures T one and T two, इसको इक्वेशन दे दो आप चाहिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। इसको ऐसे बॉक्स में डाल देते हैं भाई, ये हमारा इक्वेशन वन बन चुका है। देखते चलो, बहुत ईजी है यार, मतलब काफ़ी ईजी है ये तो आपको मैं समझा रहा हूँ इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत टाइम जा रहा है। मतलब ये तो चीज़ अगर आपको ये मालूम है आप तो फोड़ देंगे सीधा, ठीक है। अब दो टेम्परेचर पे लेने वाले हैं, for two different temperature T one and T two, बोलो क्या होगा, पीछे लिखता हूँ मैं जरा अच्छे से, जगह है ना अपने पास। तो ये बन जाएगा log for T one and T two, तो मैं यहाँ पर रिस्पेक्टिवली करके लेने वाला हूँ। पहला हो जाएगा log to the base ten K one equal to log, देखो ए मेरा कांस्टेंट है तो ए में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, minus E A upon two point three zero three R T one है तो टी वन आएगा, ई ए और आर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये इक्वेशन नंबर टू दे दो, ठीक है, काम आएगा। यहाँ पर आ जाएगा log to the base ten K two equal to log to the base ten A minus E A upon two point three zero three R T two, ये इक्वेशन नंबर थ्री आ जाएगा। आप क्या करेंगे सर, आपको पता होगा लॉग का एक सिंपल सा रूल होता है। क्या रूल होता है सर, हमको तो नहीं मालूम क्या रूल होता है। अगर उसको हम माइनस करें तो वो एक्चुअल में डिवाइड का काम करता है, पता कि नहीं पता है? यस, सुना है कि नहीं सुना आप लोग ने? बिल्कुल सुना है। तो अब हम ऐसा कर सकते हैं क्या, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन टू फ्रॉम इक्वेशन थ्री, मतलब अगर सिंपल लैंग्वेज में बोले तो इक्वेशन थ्री माइनस इक्वेशन टू करना चाह रहा हूँ। ये आपके लिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं, सर क्या बोल रहे हो आप, फ्रॉम इन क्या हो रहा है, मतलब इसको पहले लिखो इसको बाद में लिखो। हमारा आंसर आएगा log to the base ten K two minus log to the base ten K one equal to, इसको पूरा छाप दो पहले, log to the base ten A minus E A upon two point three zero three R T two, ये एक ब्रैकेट में हो गया, माइनस दूसरे ब्रैकेट में जाएगा log to the base ten A minus E A upon two point three zero three R T one.
ब्रैकेट को थोड़ा ओपन करेंगे। ये देखो लॉग जो है ना हमारा माइनस होने की वजह से ये क्या बन जाएगा बच्चा, डिवाइड का काम करेगा, तो लॉग बन जाएगा K two divide by K one. और ये भी हम जब ओपन करेंगे तो कुछ नया चीज़ देखने के लिए मिलेगा। क्या मिलेगा जरा देखते रहो, देखते रहो। ये बन चुका है आर टी टू, ये minus log to the base ten A आ गया और ये माइनस माइनस प्लस आ जाएगा और ये भाई साहब बन जाएंगे two point three zero three R T one. Sir आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, हवन करेंगे, हवन करेंगे, दिखाई दे रहा है? यस सर। बस अब आपका आंसर चमचमाता हुआ दिखेगा। देखो भाई तीन मार्क का आंसर है तो थोड़ी सी इज्जत देनी पड़ेगी ना। Log to the base ten K two upon K one equal to, बोलो ये क्या मिल जाएगा सर? अगर मैं E upon E upon R को बाहर निकाल लूँ, ठीक है, अगर मैं क्या बाहर निकालूं जरा बोलो, E upon two point three zero three R को बाहर निकाल लूँ तो देखो ये मेरा प्लस बन जाएगा, टी वन मेरा प्लस बन जाएगा, तो ये आ जाएगा one upon T one minus one upon T two आ जाएगा। क्या ये बात से आप एग्री कर रहे हो? देखो ये मेरा माइनस है, ये मेरा प्लस है, मैंने ये बाहर निकाला तो ये प्लस वाला पहले आएगा और माइनस वाला बाद में आ जाएगा। मतलब इसको अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ, यही मेरा फाइनल आंसर आने वाला है K two upon K one equal to E A upon two point three zero three R, और ये क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो बन जाएगा T two minus T one upon T one into T two. ये मेरा करेक्ट करेक्ट आंसर हो गया और यही आपका प्यारा सा डेरिवेशन हो गया। वाह भाई वाह, क्या सीन है यार, मतलब मज़ा आ गया देख के, मज़ा आ गया सर देख के। यस, जितने बच्चे बैठे होंगे यहाँ पे लगातार, मैं समझ सकता हूँ। यस, एल एम आर देखो सर की बहुत अच्छी है। यस बच्चे निखिल बिल्कुल सही। जितने बच्चे बैठे होंगे मैं समझ सकता हूँ उतना स्टेमिना है नहीं आपके पास। यस कि लगातार तीन घंटे दो घंटे, वो भी BOARD PAPER करो। BOARD PAPER वही कर सकता है जिसका सिलेबस थोड़ा बहुत पढ़ के हुआ रहेगा, अच्छे से रिवीजन चल रही होगी, उसके लिए BOARD PAPER बहुत बेनिफिशियल है। अब जिनको ऐसा लग रहा है कि सर मेरा तो कुछ हुआ ही नहीं है, यहाँ वहाँ भटक रहे हैं, वो टीचर पीपीटी खोल के सर अंडरलाइन कर रहे हैं, उनको, उनको उसमें ही मजा आ रहा है, कोई बात नहीं, बट आपको बच्चा यहाँ पर कंप्लीट डिटेल में लिखवा के दिया जा रहा है। BOARD PAPER का आंसर एग्जाम में कैसे लिखना है वो चीजें बताई जा रही हैं। अब सोच लो मैं क्या बोल रहा हूँ। यस समझे मैं क्या बोल रहा हूँ, उस लेवल का यहाँ पे कंसेप्ट चल रहा है। लॉग ए अपॉन बी मतलब log A minus B. Sir दिल खुश हो गया, बिल्कुल बच्चा एकदम बिल्कुल डन। और कुछ? यस, कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन किसी को भी? कितने मार्क का क्वेश्चन था? तीन मार्क का। ये सब दिखाना होगा यहाँ से। एक मार्क इसके ऊपर मिलेगा, एक मार्क इसके ऊपर मिला, देखो यहाँ तक, और ये व्हाइट वाला जो लिखा है ना मैंने, व्हाइट वाला यहाँ से चालू हुआ, थर्ड वाला। सर ये क्या है? ये मैंने बताया कि कहाँ से एक क्वेश्चन आया हुआ है आपके लिए, ये कहाँ से आया हुआ है, यहाँ से देखो, यहाँ से आया हुआ है, दिखाई दे रहा है, यहाँ से आया हुआ है, क्लियर है सर? अगला क्वेश्चन दिखाओ, अगला क्वेश्चन, ओ हो हो हो, नंबर अट्ठाईस, अट्ठाईस क्वेश्चन पे आ जाओ, और धमाकेदार, और धमाकेदार क्या है क्वेश्चन, जरा पढ़ो।
क्वेश्चन जरा पढ़ो बच्चा। सर बोला है इंटर हैलोजन कंपाउंड बताओ। क्या बोला है? यस, इंटर हैलोजन कंपाउंड बताओ, फिर उसके दो कैरेक्टरिस्टिक बताओ, ग्लूकोज के स्ट्रक्चर बनाओ और टेफ्लॉन का रिएक्शन लिखो। चार क्वेश्चन चार मार्क्स, सीधा चार क्वेश्चन चार मार्क। बोलो क्या बोल रहा हूं मैं? चार क्वेश्चन चार मार्क। पहला क्वेश्चन इंटर हैलोजन कंपाउंड बताओ। आपको पता है इंटर हैलोजन क्या होते हैं? When halogen atom combine with another halogen atom, चलेगा, then they are formed interhalogen compound. They are basically halide of more electropositive halide, मतलब हैलोजन का जो मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव हैलोजन होता है उसी के साथ में क्या करते हैं बच्चा, बॉन्ड बनाते हैं। मतलब एफ जो है लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव है और दूसरा हैलोजन होगा जो मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा, दोनों का आपस में बॉन्ड बनेगा, दोनों आपस में जुड़ेंगे और उसको बोलेंगे इंटर हैलोजन कंपाउंड। ये किस तरह का हो सकता है? एक्स एक्स के रूप में हो सकता है, एक्स एक्स थ्री हो सकता है, एक्स एक्स फाइव हो सकता है, एक्स एक्स सेवन हो सकता है। एक मार्क का डेफिनेशन है तो मिनिमम आपको ये बोलना पड़ेगा। आया समझ में? स्टार्ट करें, चलिए शुरू करते हैं। पहला कंसेप्ट, जब भी कोई कंसेप्ट लिखेंगे यहाँ पे देखो नंबरिंग होती नहीं अंदर, तो आपने टाइटल जरूर लिखना ताकि एग्जामिनर को ये पता चले कि आप किसका आंसर लिख रहे हो। अगर आप डायरेक्टली आंसर चालू करेंगे और मालूम पड़ा सीधा टेफ्लॉन का आंसर लिख रहे हो तो एग्जामिनर मार्क्स उड़ा देगा आपका। एग्जामिनर क्या करेगा बच्चा, मार्क्स उड़ा देगा। आपको लिखना पड़ेगा इंटर हैलोजन कंपाउंड, ऐसे लिखना पड़ेगा। Interhalogen compound is a combination of, interhalogen compound is a combination of, interhalogen compound is a combination of two different halogen, two different halogen. It is represented as X, X dash, X, X dash 3, X, X dash 5 and X, X dash 7, where X is a halogen, X is a halogen of, X is a halogen of more atomic size and X dash is a halogen of less atomic size. आया समझ में? एक मार्क अब आपको कोई नहीं रोक सकता, बिकॉज आपने सब चीजें कवर कर ली कि भाई डेफिनेशन क्या है और कितने टाइप के मिलते हैं। अब अगला कंसेप्ट है आपके लिए जनरल टू कैरेक्टरिस्टिक बताओ। दो कैरेक्टरिस्टिक तो भाई बहुत ईजी है। कैरेक्टरिस्टिक्स इंटर हैलोजन कंपाउंड। पहला कैरेक्टरिस्टिक ये है कि जो एक्स एक्स जो बनता है ना बच्चा आपस में, तो एक्स का एक दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे वाले एक्स का दो इलेक्ट्रॉन, दोनों मिलकर चार होंगे जो कि पेयर्ड होते हैं, मतलब ये हमेशा डायमैग्नेटिक दिखाएंगे। तो पहला दे आर डायमैग्नेटिक, मैं इजी वाला ले रहा हूं एकदम, they are diamagnetic in nature, खत्म, they are diamagnetic in nature. दूसरा आप बोल सकते हो कि जो एक्स वाला होता है, मतलब जो जिसका हैलोजन ज्यादा होता है, ठीक है, सॉरी जिसका हैलोजन कम होता है, वो हमेशा ऑड नंबर में रहेगा। आप बोलेंगे the number of the halogen having less atomic size always odd halogen, मतलब जिस हैलोजन का नंबर या जिस द नंबर कर दो ज्यादा अच्छा रहेगा, the number of halogen, the number of halogen having less atomic size, मतलब जैसे एफ की बात कर रहा है, ठीक है, इज ऑलवेज ऑड, हमेशा ऑड नंबर रहेगा, इज ऑलवेज ऑड नंबर, ठीक है, मतलब एक तीन पांच ऐसे रहेंगे। तीसरा पॉइंट भी लिख लो आपके लिए, the total number of halogen will be always even number, the total, the लगा दो, द टोटल नंबर ऑफ, तीन दिखा रहा हूं आपके लिए, दो ही लिखना होता है, the total number of halogen will be always a even number, will be always an even number. समझ में आया? मतलब, मतलब सर जैसे x x डैश थ्री है और इस तरह से, तो ये एक एक्स हो गया और ये तीन हो गया, तो तीन और एक मिलके चार हो जाएंगे। तो इस तरह से टोटल हमेशा क्या होगा बच्चा, इवन नंबर रहेगा। दो क्वेश्चन हो गया, दो मार्क मिल गए। चलो अगले दो मार्क के लड़ाई लड़ाई लड़ते हैं। फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला, अगला दो मार्क क्या है, पहला एक मार्क मिलेगा फिशर के ऊपर। सर फिशर फॉर्मूला कैसे बनाते हैं, अरे हम तो भूल चुके हैं।
फिशर फॉर्मूला सिंपल है मेरे भाई, इधर देख जरा, सी एच ओ, स्केल लेके स्ट्रेट लाइन बनाने का, एक दो तीन चार पाँच, मेरा ट्रिक फॉलो करेंगे तो भी तुम पहुंच जाएंगे। एक दो तीन नंबर पे ओ एच लेफ्ट में, बाकी सब जगह राइट में। कुछ गया दिमाग में सर, बहुत कुछ गया दिमाग में। नाम क्या होगा इसका? डी ग्लूकोज। ये हमारा आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं? टेफ्लॉन बना के दिखाओ। एक मार्क का आंसर, टेफ्लॉन कैसे बनेगा? <coughs> देखो एक चीज मैं बता दूं कि टेफ्लॉन बनाना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि सर जो टेफ्लॉन आएगा ना तो उस समय उसके ऊपर कैटलिस्ट क्या लगाएंगे, बिकॉज बहुत सारे बच्चे लोग को नहीं पता होता कि भाई कैटलिस्ट क्या होता है। टेफ्लॉन के टाइम पर पेरोक्साइड, पॉलीमराइजेशन, ये सब दिखाना होगा। आप डायरेक्टली टेफ्लॉन मत बना के आ जाना, ये रिएक्शन पूछा हुआ है, प्रिपरेशन ऑफ टेफ्लॉन या रिएक्शन ऑफ टेफ्लॉन जो भी है, ऐसे टाइटल लिखो ताकि एग्जामिनर को पता चले कि हाँ आप इस टेफ्लॉन वाले क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो। तो जैसा हिंट दे देने का एग्जामिनर को। C F two double bond C F two, कितनी बार लिया? एन टाइम लिया। क्या करेंगे बच्चा? पॉलीमराइजेशन करेंगे। देखो यहाँ पर लिखने का पॉलीमराइजेशन करेंगे, किसके प्रेजेंस में करेंगे? पेरोक्साइड के प्रेजेंस में करेंगे, ठीक है। अब बताओ ये क्या है, इसको बोलेंगे टेट्रा, ध्यान से सुनना बच्चा, fluoro ethylene, carbon carbon double bond. Sir यहाँ पर क्या आएगा? यहाँ पर आएगा C F two single bond C F two. इसको और अच्छे से लिखना चाहते हो तोड़ के तो लिख दो, ये इस तरह से लिख दो, ज़्यादा अच्छा हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। एफ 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 एफ, ये भाई साहब यहाँ पर, ये भाई साहब यहाँ पर, ये आपके पास आंसर, ये एन टाइम हो गया, इसको बोलेंगे टेफ्लॉन बन चुका है। चार मार्क्स समझा बच्चा कैसे मिले? देखो एक मार्क इसके ऊपर, फिर से देखो जरा, यहाँ पर मिल गया एक मार्क, यहाँ पर मिल जाएगा एक मार्क, एक दो तो आधा आधा मार्क का होगा तो ये भी एक मार्क हो गया। यहाँ पर मिल जाएगा एक मार्क, तीन मार्क हो गए, और यहाँ पर मिल गया एक मार्क, चार मार्क्स हो गए टोटल। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस, फुल धमाल, यस, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो जरा, क्वेश्चन नंबर कौन सा है भाई? Twenty nine. Describe the construction and working of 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 क्या? Of a standard hydrogen electrode S H E. Market में डिमांड है तो किसका? S H E, S H E. Yes, she will be there, then only you can write this answer. She मतलब कौन? Standard hydrogen electrode. यस, <coughs> बोलो समझ में आया बच्चा? तैयार हो? एकदम तैयार हो? पहले आपको कंसेप्ट समझाऊंगा मैं कि है क्या। देखो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड में ना पहले आपको समझना पड़ेगा, हमको ना एक डायग्राम बनाना होगा जिसका नाम रहेगा स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, और उसको वर्किंग में बताना होगा कि उसको मैं जिंक के साथ रिलेट करूंगा, और बाद में वो जिंक का ऑक्सीडेशन या जिंक का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालने में मदद करता है। This is the whole moral of the story. Electrochemistry चार मार्क्स, सीधा डायरेक्ट पूरा क्वेश्चन चार मार्क का है। तो अगर मैं डायग्राम की बात करूं तो कुछ ऐसे डायग्राम की बात हो रही है।
ऐसे लेंगे, एक ग्लास का जैकेट डालते हैं हम इस तरह से, ठीक है, आपने थोड़ा बहुत देखा होगा, ठीक है। और यहाँ से जैकेट, यहाँ से गर्म गर्म हवाएं, एच टू का प्योर हवाएं जो होती है ना एकदम, वो यहाँ पर भेजते हैं नीचे, एच टू प्योर फॉर्म में भेजते हैं। यहाँ पर एक इस तरह से हम प्लेटिनम का रॉड लगा देते हैं, प्लेटिनम का ब्लैक कार्बन लगा लेते हैं, यहाँ पर अंदर हम मर्क्यूरी भर देते हैं, ठीक है, ताकि वो इनर्ट बना के रखे। अंदर गैस भरते हैं, यहाँ पर सोल्यूशन रहता है, एक्वस सोल्यूशन, ठीक है। तो ये पहले तो आपका कंस्ट्रक्शन है, पूछा ना डिस्क्राइब कंस्ट्रक्शन, ये डायग्राम बना के जो मैंने बोला है वो दिखाना है पहले, तो ये हो जाएगा आपका डायग्राम और कंस्ट्रक्शन। कोई दिक्कत है बच्चा? बिल्कुल नहीं सर। अब बोला है कि वर्किंग बताओ, तो वर्किंग में क्या बोलना है आपको कि जो H प्लस होता है जब वो इलेक्ट्रॉन लेता है तो वो H टू गैस बन जाता है। कहाँ पर होता है बच्चा? प्लेटिनम के ऊपर ये सब काम होता है। इस तरह से उसका क्या होता है, रिएक्शन होता है। और इस केसेस में अगर हम बोलेंगे कि ई सेल जो होगा वो बन जाएगा ई नॉट सेल बन, बन जाएगा मेरा E naught H two minus E naught zinc बन जाएगा। जब इसको मैं जिंक के साथ अटैच करूंगा, कैसे जिंक के साथ अटैच करूंगा चलो दिखाता हूं मैं आपको। यहाँ देखो जरा, अगले स्टेप में मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जिंक ले लूंगा, वर्किंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक रॉड डाल दिया इस तरह से, ये सोल्यूशन डाल दिया, जैसा आप जानते हो गैल्वेनिक सेल वाला कंसेप्ट आपने सीखा होगा, ठीक है। और यहाँ पर वो हाइड्रोजन वाला कंसेप्ट जो अभी भी आपने बनाया था वापस से बना दो। यहाँ पर ग्लास का रॉड ले लिया, यहाँ पे इस तरह से जैकेट लगा दिया, ग्लास जैकेट, ठीक है। यहाँ पे ये आपका रॉड है, ठीक है, ये इस तरह से ये सोल्यूशन भर दिया, यहाँ पे H2 का गैस जाएगा, यहाँ पे इस रॉड को इस रॉड से आपने क्या किया बच्चा, जोड़ दिया with the help of potential difference इस तरह, ठीक है। एक, एक वोल्टेज ले लिया आपने। अब ये क्या है, पूरा का पूरा जिंक सल्फेट का सोल्यूशन है, और ये रॉड किसका है, जिंक का रॉड है। यहाँ पे कौन सा रिएक्शन होगा, यहाँ पर होगा कि भाई जिंक जो है ना मेरा जिंक टू प्लस बन रहा है इलेक्ट्रॉन लूज करके, तो सर यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसका मतलब बिल्कुल सही जवाब। और यहाँ पर कौन सा रिएक्शन होगा, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन गेन करके H2 बन रहा है, दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो सर यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे एक्चुअल में रिडक्शन हो रहा है। तो ऐसे केसेस में जो मेरा ई नॉट सेल आएगा वो क्या आएगा बच्चा, ई नॉट हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन मेरा रिडक्शन दिखा रहा है, तो E hydrogen minus E zinc आ जाएगा। यही चीज मैं आपको पीछे बता रहा था, देखो यही चीज आपका पीछे मैं बता रहा था, समझ में आया। अब जैसे आप ये करोगे तो आपको तो पता ही है कि हाइड्रोजन मेरा रेफरेंस इलेक्ट्रोड होता है, सिंस जो हाइड्रोजन होगा बच्चा ई नॉट एच टू वो तो जीरो वोल्ट होता है, और इसीलिए हमारा फाइनल आंसर आएगा ई नॉट सेल टोटल हमारा बन जाएगा minus of E naught zinc बन जाएगा। बोलो मजा आया, क्या बोलती पब्लिक? यस यस यस, यही आपको बताना है। इसमें एक और क्वेश्चन पूछा था, डिफिकल्टी बताओ, एक मार्क का क्वेश्चन ये भी रहेगा, टू डिफिकल्टी बताओ। तो जैसे कि इसमें प्योर हाइड्रोजन डालना बहुत मुश्किल होता है, तो प्योर और ड्राई हाइड्रोजन डालना मुश्किल है। दूसरा डिफिकल्टी है कि इसके अंदर वन मोलार कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन करना भी मुश्किल है। इसके अंदर क्या होता है बच्चा, वन मोलार कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन करना मुश्किल होता है। तो सर अभी हम क्या करें, अभी आपके सामने आंसर लिखा हुआ है, एक बार फटाफट गो थ्रू करते हैं। बोर्ड के पैटर्न में बिल्कुल ऐसे ही लिखना है आपको। कंस्ट्रक्शन, S H E consist of a platinum plate coated with a platinum black used as electrode. This plate connected to the external circuit through sealed narrow glass tube, ठीक है, जहां पर मर्क्यूरी होता है और it is surrounded as outer glass jacket, जैसा कि आप डायग्राम में भी देख सकते हो। ये डायग्राम हो गया, इसके एक्सप्लेनेशन को थोड़ा कंटिन्यू करेंगे कि प्लेटिनम इलेक्ट्रोड जो होता है उसको हम इमर्स करेंगे, वो एक मोलार कॉन्सेंट्रेशन में इमर्स करेंगे। Solution is kept saturated with dissolving H two gas, जो हम एच टू नीचे भेजते हैं ना, उसकी बात कर रहा है, ये उसकी बात कर रहा है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका हाइड्रोजन बबल बनेगा और प्रेशर जो होगा बच्चा हमारा वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेंटेन किया जाएगा। Platinum does not react with any of that electrode, ताकि वो इनर्ट बना रहे, इसीलिए उसको बोलेंगे इनर्ट इलेक्ट्रोड बोलते हैं, and serves as site for electron transfer. ये दूसरा डायग्राम है वर्किंग वाला, ये जिंक, ये हाइड्रोजन जो मैंने आपको बताया था अभी अभी। अब इसमें क्या होगा, इसका रिएक्शन दिखाओ, इसका रिएक्शन दिखाओ, मतलब सर ये मेरा हाइड्रोजन का रिएक्शन हो गया, फॉर्मुलेशन H प्लस एच टू बन जाता है, और वहीं पर H प्लस जब दो इलेक्ट्रॉन लेगा तब जाके एच टू बनता है। कैसे बनता है, रिडक्शन कैसे होगा बच्चा, देखो यहाँ पे लिखा है रिडक्शन हाफ रिएक्शन, पीछे बताया था ना मैंने कि एच टू एच प्लस जब दो इलेक्ट्रॉन लेगा तब ये एच टू बनेगा, और इसका वोल्टेज जीरो होता है। अब आप यहाँ पे देखो एप्लीकेशन की बात करेंगे, कैसे यूज करते हैं। जिंक जो होता है, जो कि टू प्लस है आपका जिंक बन जाएगा, तो ऐसे केसेस में जिंक टू प्लस बन जाता है। जिंक क्या बनेगा बच्चा, जरा देखो, जिंक जो है, ध्यान देना बच्चा, जिंक जो है रॉड के अंदर टू प्लस बन जाएगा और H प्लस जो है रॉड के अंदर एच टू बन जाएगा। तो इससे हमको ये पता चल रहा है, इससे हमको ये पता चल रहा है कि हाइड्रोजन जो है जिंक का पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए यूज हो रहा है। देखो एप्लीकेशन में S H A is used as primary reference electrode which is helps to determine the standard potential of other electrode. यहां तक लिखेंगे, बाद में ये क्वेश्चन दिखाना नीचे वाला, ये नीचे वाला क्या है बच्चा, सेल नोटेशन बोलते हैं इसको। और लास्ट में स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल जो मैंने लास्ट में बताया था, E naught cell equal to E naught H two minus E naught zinc. अब हमको पता है एच टू जीरो होता है, इसलिए माइनस ई नॉट जिंक आ गया। और इस तरह से हमारा जो जिंक टू प्लस है उसका मोलार कॉन्सेंट्रेशन, मतलब इसका हमने अमाउंट निकाल लिया। ये जिंक टू नीचे नहीं आएगा, ये ऊपर जा रहा है, आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है, ये टू प्लस ऊपर है। कोई डाउट बच्चा यहाँ पर भी देख लो, कोई कंफ्यूजन किसी को भी, कहीं पर भी चीज़ें एकदम स्मूथ चल रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है सर, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है सब कुछ। यस सर, इसका डिफिकल्टी क्या होगा, ऑब्वियस है यार, दो तीन डिफिकल्टी आपको मालूम ही है। Difficulty to obtain pure and hydrogen बहुत मुश्किल है, प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन को एक बार मेंटेन करना, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेंटेन करना मुश्किल है, तो प्योर हाइड्रोजन मेंटेन करना मुश्किल है, एग्जैक्टली वन एटीएम मेंटेन करना मुश्किल है, एग्जैक्टली वन मोलार कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन करना मुश्किल है। तो ये हो गए हमारे पास डिफिकल्टीज। समझ में आया बच्चा, कोई डाउट? यस यस यस, कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? चीजें एकदम, आपने सॉल्ट ब्रिज भूल गए सर, कंसेप्ट समझाते समझाते सर आप सॉल्ट ब्रिज भूल गए। हाँ सॉल्ट ब्रिज लगा सकते हैं यहाँ पर, ये बात तो सही बोला बच्चे ने। आप डायग्राम में देखें तो वहां पर भी सॉल्ट ब्रिज यूज किया गया है। सॉल्ट ब्रिज क्यों यूज करते हैं? हालांकि इसमें सॉल्ट ब्रिज इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्यों यूज करते हैं? ताकि वो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी इनकी क्या रहे बच्चा, मेंटेन रहे।
तो salt bridge electrical neutrality maintain करने के लिए यहाँ पर बताते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा आ गया भाई, जरा बताओ कौन सा क्वेश्चन पे आ गए sir? Question number thirty. Oh my god sir, ये तो ओ माय गॉड वाला क्वेश्चन आ गया। यस सर, ये तो ओ माय गॉड वाला क्वेश्चन आ गया। क्यों भाई सर, क्वेश्चन ही ऐसा दिख रहा है, इतना खतरनाक क्वेश्चन, स्पॉन्टेनियस स्पॉन्टेनियस आता है सर, मैं डर जाता हूँ। ठीक है, मैं हूं ना यहाँ पे, मैं हूं ना बच्चा, टेंशन क्यों ले रहा है तू, क्यों टेंशन ले रहा है? Write any two statement about first law of thermodynamics. बच्चों वाला क्वेश्चन है, first law of thermodynamics. First law of thermodynamics is equivalent to two statement क्या होता है? Energy is neither created not destroyed. देख लो, energy is neither created nor destroyed. सही बात है, एनर्जी ना तो क्रिएट की जाती है ना तो डिस्ट्रॉय की जाती है भाई। तब क्या करते हैं sir? Energy is neither created nor destroyed, it is just converted from, it is, अब यहां पे देख लो, it is just converted from one form to another form, it is just converted from one form to another form. पहला स्टेटमेंट हो गया, यस सर। दूसरा स्टेटमेंट बोलो, the total amount of energy in the universe remain constant. The total amount of energy, the total amount of energy in the universe remain constant. समझ में आया बच्चा? Remains constant. कोई दिक्कत है? अरे कोई कंफ्यूजन है तो बोलो ना यार कि डाउट आ रहा है। कितना इजी है देखो, एक मार्क फ्री के मिल गए, एक मार्क फ्री के मिल गए, है कि नहीं? कोई दिक्कत? Yes, energy of isolated system remain constant, ये भी चलेगा, परफेक्ट। कोई भी ले लो यार, आपके मन के मर्जियां हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यस, एक बच्चा बोल रहा है सर कौन सा फॉर्मूला लगेगा, अनिरुद्ध बोले कौन सा फॉर्मूला, देखते हैं ना अभी क्वेश्चन पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। देखो क्या दिया है, for a certain reaction delta H naught दिया हुआ है, ठीक है, is this much, and delta S भी दिया हुआ है for a kind information, delta S भी दिया है। अब हमने जो बेसिक बेसिक फॉर्मूले पढ़े हैं यहाँ पर बोला at what temperature the changes over from spontaneous to non, मतलब एक टेम्परेचर निकालना है, ठीक है, स्पॉन्टेनियस टू नॉन स्पॉन्टेनियस तो बात की बात है। ये आपको सिंपल क्या बोला है बच्चा, टेम्परेचर निकालने के लिए बोला है। और डेल्टा एस डेल्टा एच, तो बच्चा क्यू वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा, अनिरुद्ध क्यू वाला नहीं लगेगा, क्यू दिया ही नहीं है। और सबसे बड़े यहाँ पे किलो जूल और यहाँ पे सिर्फ जूल है, तो पहला काम इसको किलो जूल बनाना, आ, इसको नॉर्मल जूल बनाना। तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या यूज़ कर सकते हैं हम। अगर मैं आपको बोलूँ, अगर मैं कहूँ, ये क्वेश्चन जरा देख लो क्या है, पर फिर से पढ़ लो चाहिए तो। For a certain reaction delta H naught is this much and delta S is this much, at what temperature the changes over from spontaneous to non spontaneous will occur. ठीक है, स्पॉन्टेनियस से नॉन स्पॉन्टेनियस अकर होगा, ये पूछा जा रहा है आपसे। क्या पूछा जा रहा है बच्चा? स्पॉन्टेनियस से नॉन स्पॉन्टेनियस होगा कि नहीं होगा, ये पूछा जा रहा है। चलेगा? रेडी? यस सर। बोलो यहां पर क्या आने वाला है, देखते हैं, इजी होने वाला है, बस थोड़ा सा दिमाग चलाएंगे तो। अगर आप डेल्टा एच को जरा देखते हैं पहले क्या दिया है, डेल्टा एच नॉट दिया है माइनस, तो यहां पे लिख लो डेल्टा एच नॉट दिया है minus two two four kilo joule, जिसको मैं सॉल्व करूंगा तो माइनस टू टू फोर एक दो तीन जूल आ जाएगा। एग्री कर रहे हो इस बात से? यस सर, एकदम एग्री कर रहे हैं। डेल्टा एस नॉट भी दिया है शायद से, कितना दिया बच्चा? डेल्टा एस नॉट कितना दिया? Minus one fifty three J K, minus one fifty three J K inverse. अब बताओ आंसर में क्या आएगा? अब बताओ बच्चा, एवरीवन जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ what is the correct answer. G equal to H into, बस जी नहीं दिया ना बच्चा, अनिरुद्ध जी दिया है क्या हमको? कहीं पर लिखा है गिब्स एनर्जी के बारे में बात क्या उसने? चेक करो, at what temperature the changes over from spontaneous to, कहीं पर नहीं दिया। देखो गिब्स कहीं पर मेंशन ही नहीं किया है, बस डायरेक्ट टेम्परेचर पूछ रहा है, कहीं पर स्पेसिफाई नहीं किया ना, कुछ पता नहीं चल रहा है। <coughs> सोचो, एक रिलेशन था, एक रिलेशन था, जरा याद करो, जरा याद करो बच्चा, थोड़ा थोड़ा याद करो, आपको याद आएगा, कुछ कुछ याद आएगा, जल्दी। कुछ कुछ याद आ रहा है, क्या मैं ऐसा फॉर्मूला, कुछ याद आया? बोलो। यस, ग्लोबल फैक्ट, क्या बात है, ग्लोबल फैक्ट पहले भी आता था, मुझे याद है, ये बच्चा हमारा पुराना बच्चा है, ठीक है, लास्ट ईयर मैंने देखा था ग्लोबल फैक्ट हमेशा आते थे। यस, और इस बच्चे को मिला है सी ओ ई पी, वाह, ये तो बहुत प्राउड मोमेंट है यार, बहुत प्राउड मोमेंट है।
यस, चलिए ये फॉर्मूला किसी ने देखा है कहीं पर भी? जल्दी से बताओ, अगर किसी ने देखा तो चैट में एक बार हंगामा मचा दो। यस सर, आम्ही बघितले होते हे फॉर्मूले, आम्ही बघितले होते सर, मला माहीत आहे। पटकन सांग बच्चा, पटकन सांग। सर डेल्टा जी क्यों नहीं दिया? क्योंकि डेल्टा जी यहां पर दिया ही नहीं है, तो मैं क्या करूं? <coughs> डेल्टा जी नहीं दिया, अगर डेल्टा जी दिया होता तो, तो टेंशन ही नहीं था, तो हम डायरेक्ट मारते थे डेल्टा जी इक्वल टू, ये भी फॉर्मूला था मेरे पास, ठीक है, माइनस टी डेल्टा एस, ऐसा भी हम अप्लाई कर सकते थे, बट नहीं दिया ना बच्चा। लेकिन ये वाला फॉर्मूला दिया है भाई, और इसमें टी पूछ रहे हैं तो हमारे पास एक इक्वेशन भी बन जाएगा, T equal to minus delta H upon, इस तरह से एक इक्वेशन बन सकता है, और आंसर में माइनस ऑफ माइनस प्लस बन जाएगा। सही बात है, माइनस माइनस प्लस, तो two two four triple zero divide by minus one fifty three, minus minus plus बन गया ना। जरा चेक करो एक बार, परफेक्ट है, चेक कर बच्चा, दिमाग चला जरा, कितना आ रहा है सॉल्व करने पे। किसी ने सॉल्व किया? किसी ने सॉल्व किया? जरा बोलो। S equal to H T, S equal to H T, S equal to H T नहीं है बच्चा, S equal to H T कहाँ से ला रहे हैं आप लोग? Ruchesh, S equal to H T है क्या? कोई फॉर्मूला नहीं है, चेक करो जरा, S equal to H T कोई फॉर्मूला नहीं है बच्चा, ठीक है। जी का फॉर्मूला ही आपके पास अवेलेबल है, बस जल्दी से सॉल्व करो, बताओ कितना आएगा। Everyone in the chat box, जल्दी से बोलो, इसमें काफ़ी समय हो चुका है, फटाफट बोल दो इसका आंसर क्या आएगा। दिमाग चला लो, काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन लग रहा है। For a reaction delta H naught is this much, इसको मैंने जूल में ले लिया, और डेल्टा एस नॉट आपको दिया है इतना, ठीक है, और हमको बोला है स्पॉन्टेनियस टू नॉन स्पॉन्टेनियस का टेम्परेचर निकालो, तो हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया, इस तरह से जीरो जीरो भी ले सकते हैं आप लोग, और सॉल्व करो, बताओ कितना आ रहा है, जल्दी बोलो। वन फोर सिक्स फोर आ रहा है, वन फोर सिक्स फोर आ रहा है, आर यू श्योर? चौबीस हज़ार, हाँ उतना आ सकता है, बट ज़्यादा आ रहा है क्या? रुको जरा एक मिनट, पीछे जरा देख ले जाए। स्पॉन्टेनियस नॉन स्पॉन्टेनियस बोला है, ये फॉर्मूला तो है अपने पास, ये तो है अपने पास स्पॉन्टेनियस, एक और फॉर्मूला अपने पास है, बट वो वाला फॉर्मूले में भी जरा देखता हूँ एक मिनट रुको जरा। आपको पता है एक और फॉर्मूला अपने पास है, T equal to delta H upon delta S, लेकिन वही हुआ ना एक तरह से, ये भी तो वही फॉर्मूला हुआ ना। टी का फॉर्मूला आपने निकाला था गिट, गिब्स एनर्जी वाला फॉर्मूला याद है, delta H upon delta S, बराबर है बच्चा, delta H upon delta S, tension मत लो। एक और फॉर्मूला अपने पास था, अगर आपको याद होगा तो, कि जहां पर हम डेल्टा जी को जीरो ले लेते थे और हम बोलते थे delta H upon delta S आएगा, ठीक है, तो ये फॉर्मूला करेक्ट है, टेंशन मत लो। तो कितना आंसर आ रहा है भाई जरा बोलो, वन फोर बोलो कितना आ रहा है, मैं आपका आंसर देख रहा हूं। अरे डिवाइड करो ना यार, तुम कर क्या रहे हो? अरे माइनस नहीं करना है, ये देखो जरा कुछ बच्चे माइनस कर रहे हैं, भगवान उठा ले मेरे को। अरे डिवाइड करने के लिए बोला है मैंने, Two four triple zero, two two four triple zero divide by one fifty. इनको, इनको लग रहा है सर प्लस माइनस तो माइनस करना है, नहीं ना बच्चा, माइनस नहीं करना है। जल्दी बोलो, one four six four, perfect, one four six four इतना कैल्विन आ चुका है, इतना कैल्विन आ गया है। हालांकि प्लस माइनस का इसमें खास असर नहीं पड़ेगा <coughs> बिकॉज ये काम करने और हीट लेने देने के ऊपर होता है, ठीक है। तो इतना हमारा क्या होगा बच्चा, टेम्परेचर आएगा। ये आपका क्वेश्चन दो मार्क का था, ये पहला एक मार्क का मिला और ये लास्ट वाला दो मार्क का हो गया। लास्ट क्वेश्चन, क्या आप तैयार हो? ये हुई ना बात, बहुत बढ़िया। लॉग टेबल से करेंगे, कर सकते हैं, आपकी मर्जी बच्चा, आपकी मर्जी, आप लॉग टेबल भी यूज कर सकते हो, आपके मन की मर्जियां हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई रोकने वाला नहीं आपको। लास्ट क्वेश्चन, बोर्ड का पेपर खत्म हो रहा है। क्या है सर, बहुत बच्चों वाला क्वेश्चन पूछा है, तीन मार्क चार मार्क का। डिफाइन गैंग्यू, आयोनाइजेशन आइसोमर किसको बोलते हैं, एरोमेटिक कीटोन कौन होता है, और बाद में यूजेज और एनवायरमेंटल इफेक्ट पूछा है। मतलब ये क्वेश्चन में तो भाई थियरी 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 है, सिर्फ सिर्फ थियरी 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 है। सर गैंग्यू मतलब कचरा, सैंड, डस्ट पार्टिकल, मिट्टी विट्टी जो होती है जो और के ऊपर लगी रहती है उसको गैंग्यू बोलते हैं। आयोनाइजेशन का मतलब हो गया कि सर जहां पर आयोनाइजेशन स्पीयर और लिजेंड दोनों क्या होंगे, इंटरचेंज होंगे, मतलब एक बार केटायन बाहर जाएगा, एक बार अंदर आएगा, मतलब प्लस माइनस अंदर बाहर जाएगा, ठीक है। और एरोमेटिक का मतलब कि जहां पर आपका अराइल ग्रुप जो है ना बच्चा बेंजीन रिंग से अटैच रहेगा, मतलब सॉरी कार्बोनिल ग्रुप जो रहेगा आपका बेंजीन रिंग से अटैच रहेगा, मतलब अराइल से अटैच होना चाहिए, ये कंपलसरी है, तो उसको बोलेंगे एरोमेटिक। और यूजेज और एनवायरमेंटल इफेक्ट क्या होता है उसका यूज बताना है, और हमारे बॉडी पे इसका साइड इफेक्ट क्या होता है। देखो एनवायरमेंटल इफेक्ट का मतलब नहीं कि पृथ्वी पे क्या असर पड़ता है, वो तो पड़ता ही है, लेकिन जहां पर पृथ्वी पे असर पड़ रहा है और ऐसा नहीं दिया है तो वहां पर बच्चा आपको क्या बोलना पड़ेगा, वहां पर आपको बोलना पड़ेगा एनवायरमेंटल इफेक्ट का मतलब है आपके बॉडी पे क्या हार्मफुल इफेक्ट आ रहे हैं। बोलो समझ में आ रहा है? यस, कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन? तो बताओ गैंग्यू क्या है? तो गैंग्यू है बच्चा हमारा amount of sand, mud and other impurity, the sand, mud and other unwanted impurity which remain mixed with the ore deposit are called gangue. कचरे को हम गैंग्यू बोलते हैं। बोलो सही बात है? यस यस यस, चीजें एकदम आसान हो रही है। सर आयोनाइजेशन आइसोमर क्या होता है? Ionization isomer involve exchange of ligand between coordination and ionization sphere. मतलब सर जैसे कि ले लो C R N H three five times B R S O four है, दिखाई दे रहा है? यस सर। अब यहां पर इसी चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, C R N H three five times S O four अंदर आ गया और ये भाई साहब बाहर चले गए। सिर्फ डेफिनेशन पूछा है तो आप इतना ही लिख दो बस, एक्स्ट्रा बोलने का नहीं, क्योंकि डेफिनेशन एक एक मार्क का है। नेक्स्ट एरोमेटिक कीटोन क्या है सर? जहां पर C double bond O group जो होगा, जिसको हम कार्बन ग्रुप बोलते हैं, किससे अटैच होगा? Attach to either two aryl group या फिर वन अल्काइल वन अराइल भी चलेगा, उसको बोलेंगे एरोमेटिक कीटोन। जैसे एग्जांपल के लिए C H three C double bond O benzene ले लो, पहला एग्जाम्पल। या ये हो सकता है बेंजीन फिर सी डबल बॉन्ड ओ और दूसरा बेंजीन। समझ में आया क्या? दैट इज द एग्जाम्पल। कोई दिक्कत है बच्चा किसी को भी? यस राहुल बोले सर ये क्वेश्चन ऐसे ही प्रिंट हुआ था एकदम वर्ड टू वर्ड, इसके पहले वाला। क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छे से आ रहा है। यस <coughs> बहुत बढ़िया, क्या बात है। यस भाई मजा आ गया एकदम जबरदस्त। चलिए अगला क्वेश्चन, यूजेस बताना है। डाई किसका यूजेस बताना है? मिथिलीन क्लोराइड बोला है ना, क्या बोला था जरा पढ़ो क्वेश्चन में क्या बोला था? मिथिलीन क्लोराइड मतलब C H two C L two की बात कर रहा है। तो इसका यूजेस क्या होता है बच्चा? तो ऑब्वियस है ये बहुत जगह पे आ, बोलते हैं ना कि सॉल्वेंट के रूप में यूज होता है। तो it is a colourless volatile liquid with a moderately sweet aroma होता है, इसलिए क्या यूज करते हैं सॉल्वेंट के रूप में। It is used as a propellant in aerosol, perfume के रूप में भी इसका यूज किया जाता है। ये यूजेस हो गए इसके। एनवायरमेंटल इफेक्ट क्या होगा, हमारे बॉडी पर असर क्या होगा, एनवायरमेंट पे क्या होगा? तो ऑब्वियस है यार, ये एक तरह से बोल सकते हैं exposure of dichloromethane causes dizziness, fatigue, nausea, headache, आंखों में जलन होगी, सर में दर्द होगा, आपको आलस आएगा, बॉडी पेन करेगा, ये सारी चीजें हो सकती हैं। याद रखना। नमनेस होगा, उंगली झुंझुनाएगी, आपके बोलते हैं ना झुंझुन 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 झुंझुन, मूंगी काट रही ऐसा लगेगा, वीकनेस आएगी, ये सारी चीजें हो सकती हैं। It is highly dangerous if it comes in contact with direct contact with eyes, ये वो डैमेज कर देगा आपका कोरोना, मतलब आंखों का जो कॉर्निया होता है, सॉरी कोरोना बोल रहा हूँ, इट डैमेज कॉर्निया, कॉर्निया जो होता है बच्चा आंखों का, सीधा उसको लेयर को खराब कर देगा। तो भाई खतरनाक केमिकल है, आंखों में आ गया तो हमारे वांदे हो जाएंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये सारे इसके क्या हैं, साइड इफेक्ट बोल सकते हो या एनवायरमेंटल इफेक्ट बोल सकते हो, किस तरह से ये हार्मफुल होता है, किस तरह से ये हार्मफुल होता है। देख ले बच्चा, क्या बढ़िया कंसेप्ट चल रहा है सर, क्या बढ़िया कंसेप्ट चल रहा है, एकदम नसों में उतर गया एकदम। यस यस यस, क्या बात है, मजा आ गया। कोई डाउट कहीं पर भी? जितने भी बच्चे यहां पर जुड़े हैं भाई, एक बार जबरदस्त तरीके से हैशटैग डबल एसी आर्मी लिख दो यार, लगातार जुड़ने के लिए। यस, लगातार अंदाज में जुड़ने के लिए मजा आ गया एकदम। यस, ऑल अबाउट chemistry.
यस, जिंदाबाद। तो भाई आपने बहुत जबरदस्त अपना डेडिकेशन दिखाया और मजा आ गया आपके साथ लेक्चर लेके। पूरा बोर्ड का पेपर जुलाई जो 2023 का पेपर था बच्चा, वो पूरा का पूरा यहां पर हो चुका है द एंड, द एंड हो चुका है, खत्म हो चुका है। यस, जल्दी से, क्या बात है, क्या बात है, ये हुई ना बात। यस, तो मिलेंगे ऐसे ही खूबसूरत से लेक्चर में नेक्स्ट वीक, और तब तक आप बहुत सारा प्रैक्टिस करते रहिए, बहुत सारी चीजें बोलते ना, बहुत सारी प्रैक्टिस कीजिए, बहुत सारी चीजें स्टडी कीजिए जो आपको लग रहा है कि यार मेरे लिए जरूरी है वो आपको करना है। बहुत धमाल होने वाला है, एकदम अलग लेवल का सुकून दूंगा आपको मैं, अगर आप हमसे जुड़े रहेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार है तो चैनल को कर लो फटाफट सब्सक्राइब, क्योंकि आपको हिस्सा बनना है इस आर्मी का, ताकि हम आगे जंग जीत सकें। यस, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। चलो बाय बच्चे, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। चलो बाय, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।